Hello and welcome to Khelnow Kabaddi. थोड़ा सा लेट हो गए, टेक्निकल ग्लिच था, लेकिन वापसी कर चुके हैं, वापस आ चुके हैं। एक सीट खाली है क्योंकि भाई जो है हमारे आदि भाई अभी थोड़ा सा बारिश में फंसे हुए हैं, लेकिन मैं शुरू कर दूंगा क्योंकि मैच शुरू ऑलरेडी हो चुका है। इंडियन कैप्टन pawan Sherawat यहां पर दो पॉइंट लेकर गए हैं, एक पॉइंट ईरान के बोनस से आया है। टू वन स्कोर लाइन चल रही है, तीन मिनट ऑलरेडी जा चुके हैं और असलम इनामदार पहली रेड करने आए अपनी आज के दिन की और पहली रेड खाली रेड गई है, लेकिन अभी जोश जज्बा यार स्टार्ट हुई है थोड़ा सा। यहां पर अभी बात करेंगे, मैच अभी शुरू ऑलरेडी हो चुका है। यहां पर भारतीय टीम टॉप सेवन अगर बात करें तो आज भी सुनील नहीं खेल रहे हैं, नितेश हैं नंबर एक ईरानियन रेडर अभी रेड कर रहे हैं और काफी ज्यादा कॉशियस अप्रोच और एक बोनस पॉइंट आई गेस ले गए हैं यहां से। बोनस काफी ज्यादा शानदार। हैदर नंबर एक रेडर यहां पर, हैदर प्रयास यहां पर बोनस का और बोनस क्लेम कर लिया और बोनस मिल भी गया है। यहां पर एक पॉइंट और बोनस दे दिया गया है, तो तीन पॉइंट हो गए हैं ईरान के, दो तीन दो से ईरान की टीम लीड कर रही है। और यहां पर भारतीय टीम की तरफ से अर्जुन देसवाल की पहली रेड होने वाली है और अर्जुन देसवाल कल के मुकाबले में शानदार रेड करी थी, सात पॉइंट अपने नाम करे थे। असलम इनामदार अभी तक भारतीय टीम की तरफ से सबसे ज्यादा रेड पॉइंट अर्जित करने वाले खिलाड़ी हैं ऑलरेडी। pawan Sherawat के नाम आज बड़ी जिम्मेदारी होने वाली है, कैसे शादुलू को टैकल करते हैं, कैसे शादुलू के खिलाफ पार पाते हैं। ऑलरेडी इंडियन टीम यहां पर अगर बात करें, शादलू अच्छे से जानते हैं। अर्जुन देसवाल रेड पर बाईस नंबर की जर्सी पहनकर और पॉइंट क्लेम कर रहे हैं यहां पर, टोटा शानदार और पॉइंट क्लेम कर रहे हैं, लेकिन ईरानियन खिलाड़ी के हाव भाव से लगता है कि पॉइंट देना नहीं चाहते हैं इतनी इजीली। लेकिन अर्जुन देसवाल pkl का यहां पर परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, एक्सपीरियंस लेकर आते हैं, इस साल डेब्यू कर रहे हैं भारतीय टीम में और पॉइंट यहां पर नहीं ले पाए। शादुलू का शानदार टैकल और जैसा कि बार बार बोल रहा हूं, मोहम्मद रेजा शादुलू से बचकर रहना पड़ेगा भारतीय टीम को। इंडिया टीम तीन दो से पिछड़ रही है और ऐसे ही मैच की उम्मीद भी थी, नेक टू नेक फाइट की उम्मीद थी। ईरानियन खिलाड़ी नंबर एक हैदर रेड कर रहे हैं और यहां पर नितिन नितेश दोनों को ही बचकर रहना पड़ेगा। दोनों को ही शानदार फॉर्म में तो चल रहे हैं। नितिन जहां पर अभी तक सबसे ज्यादा पॉइंट लिए थे, यहां पर pawan Sherawat, असलम इनामदार क्लेम कर रहे हैं पॉइंट। असलम इनामदार यहां पर एक पॉइंट दिया जाएगा या नहीं, नहीं दिया गया। क्लेम तो जरूर कर रहे थे लेकिन दिया नहीं गया। असलम इनामदार यहां पर pawan Sherawat भारतीय टीम के कप्तान सीना तान के आगे चल पड़े हैं। पहली ही रेड करी थी, मल्टी पॉइंट रेड थी और उसके बाद से अभी तक इंडियन टीम को एक भी पॉइंट नहीं मिल सका है। पवन यहां पर शानदार प्रयास और कॉशियस अप्रोच है ईरानियन डिफेंस की, अभी तक आगे नहीं आए हैं और इंडियन प्लेयर्स को अंदर आने दिया। यही बात रही है, खासियत यही है दोनों ही टीमों की। और यहां पर एक और पॉइंट बोनस से लेकर pawan Sherawat, पहली रेड करी थी, मल्टी पॉइंट रेड थी, दो पॉइंट अपने नाम करे थे, उसके बाद एक पॉइंट आता हुआ डिफेंस में अभी तक खाता नहीं खुला और यहां पर I guess खाता खुल गया है, अब खाता खुल गया है। नितिन का शानदार प्रयास और यहां पर मेरे ख्याल से पॉइंट जाना चाहिए सुरजीत को, क्योंकि सुरजीत का पहला टैकल था और यहां पर देखने वाली बात होगी कि पॉइंट आखिरकार गया किसे। चौथा पॉइंट इंडियन टीम के पक्ष में जाता हुआ, स्कोर लाइन फोर थ्री चल रही है, साढ़े चौदह मिनट का खेल अभी बचा हुआ है फर्स्ट हाफ में, काफी ज्यादा खेल है और ऐसा ही नेक टू नेक फाइट दोनों ही टीमों के बीच देखने को मिलेगी मैच के एंड तक। असलम इनामदार रेड कर रहे हैं और रेड शानदार करते हैं, स्पीड है, एबिलिटी है, agility है। और एक और खाली रेड यहां से अब डू और डाई रेड अगर भारतीय टीम की आती है तो pawan Sherawat जाएंगे, क्योंकि चार का डिफेंस, पांच का डिफेंस pawan Sherawat भेद सकते हैं। लेकिन एक चीज जो है अभी भी कमी खल रही है सुनील की, अभी भी मैट पर नहीं दिख रहे हैं naveen express. तो यहां पर बात करेंगे naveen express की थोड़ी, लेकिन अभी रेड पर है ईरानियन खिलाड़ी और शानदार फुट मूवमेंट नजर आ रहा है। सुरजीत आगे जाने का प्रयास तो जरूर कर रहे हैं लेकिन गए नहीं है यहां पर और पॉइंट भी क्लेम नहीं कर रहे हैं। खाली आ गए pawan Sherawat टीम के कप्तान, रेड पर आए हैं, पांच का डिफेंस है। नंबर आठ मोहम्मद रेजा शादलू, निगाहें इन पर होंगी। pkl में आपने ऑलरेडी देखा हुआ है कि इनके स्टैट शानदार रहे हैं। pawan Sherawat इनके खिलाफ अच्छे बनकर उभरे हैं अभी तक pkl की बात की जाए तो। लेकिन आज नेशनल कबड्डी की बात जब आती है तो एक अलग ही प्रेशर होता है, एक अलग ही एनिग्मा होता है और उस प्रेशर को जो टीम ओवरकम कर लेती है विजेता वही साबित होती है। एक और रेड pawan Sherawat ने करी ब्लैंक, लेकिन पवन ज्यादा लंबे समय तक चुप नहीं रहने वाले हैं। नंबर एक रेडर हेडर लगातार तीसरी रेड पर उतरे हैं और यहां से भारतीय टीम कहीं ना कहीं टैकल पॉइंट एक अर्जित करना चाहेगी। अभी भी टैकल से एक भी पॉइंट नहीं आया है, लेकिन एक पॉइंट आया है, माफ कीजिएगा, एक पॉइंट टैकल से आया है। तो बात करेंगे कि पॉइंट यहां से जाने कितने चाहिए। भारतीय team first half neck to neck खत्म करेगी। लीड मुझे लग रहा है पांच पॉइंट से ज्यादा की नहीं रहने वाली है, क्योंकि जिस तरह दोनों ही टीम्स हैं, ए टीम लेकर नहीं आई है, फजल अत्रा चली, अबूजर मेगानी, या बात कर ले हादी ओस्त्रोव, तो कई सारे नामी गिरामी खिलाड़ी नहीं खेल रहे हैं ईरानियन टीम में। इसके अलावा शादलू को टीम की लीडिंग की जिम्मेदारी दी गई है और लीडिंग काफी अच्छी रही है, तीन में से तीनों मैचेस जीते हैं ईरान ने। असलम इनामदार रेड पर और रेड यहां पर लेफ्ट कॉर्नर पर प्रेशर बनाते हुए और पॉइंट ले गए यहां से। मुझे लग रहा है दो पॉइंट ले गए हैं, शादलू को बाहर कर दिया है और बहुत बड़ी सफलता असलम इनामदार ने दिलाई है। कम से कम दो पॉइंट यहां पर, दो एक पॉइंट मिला है भारतीय खिलाड़ी असलम इनामदार आज अपना खाता खोलते हुए। असलम दो मैचेस, तीसरा मैचेस आज हो चुका है, ऑलरेडी हो चुका है। चार मैचेस खेले जा, चौथा मैच बेसिकली खेला जा रहा है इंडियन टीम का, तीन मैच खेले जा चुके हैं और, और उसमें दो में लगाया है सुपर टेन असलम इनामदार ने और शादलू को बाहर कर दिया है। और हमारे साथ आदि भाई भी जुड़ गए हैं, आदि भाई भीगते हुए आ रहे हैं और चाहेंगे आदि भाई यहाँ पर माइक लगाएं और खेल शुरू करें। नंबर एक ईरानियन रेडर हैदर लगातार चौथी रेड पर उतरे हैं और टैकल कर दिए गए, टैकल कर दिए गए, लेकिन बोनस क्लेम कर रहे हैं आदि भाई। क्या लग रहा है बोनस यहां पर सफल होगा या नहीं? बोनस दे दिया, यहां पर ईरानियन खिलाड़ी के पक्ष में पॉइंट दे दिया गया है। तो अब यहां से बोनस की क्या अटेम्प्ट थी और यहां से साफ दिखाई दे रहा था कि ब्लॉक है, लेकिन अभी भी कश्मकश चल रही है। भारतीय खिलाड़ी जो हैं वो अभी भी कश्मकश लगाए बैठे हैं, लेकिन इंडियन टीम के पास जाता हुआ पॉइंट, छठा पॉइंट और एक पॉइंट ईरानियन खिलाड़ी को बोनस के तौर पर दिया गया है। तीन का डिफेंस हो गया है और सुपर टैकल यहां से होगा या नहीं देखने वाला होगा। यहां से बात करेंगे सुपर टैकल, क्या लगता है आदि भाई? pawan Sherawat अभी तक जितने भी रेडिंग में पॉइंट गए हैं असलम इनामदार को छोड़कर pawan Sherawat के नाम गए हैं।
जी बिल्कुल, मैं जुड़ चुका हूं और pawan Sherawat तीन की डिफेंस में सुपर टैकल का अपॉर्चुनिटी है, क्या टैकल हो पाएंगे? कोशिश नहीं किया, अच्छी कोशिश थी।
लेकिन एक चीज आदि भाई आपसे थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहूंगा कि इससे पहले वाली जो रेड थी टैकल हुए थे, लेकिन किसने किया था उसे जरूर देखने वाली बात होगी। रिप्ले हो नहीं रहा है, यूट्यूब चैनल पर रिप्ले कहां ही होगा। लेकिन बात करेंगे इंडियन खिलाड़ियों की, टाइम आउट ले लिया गया है इंडियन टीम द्वारा,
अच्छा अच्छा खेल रहे हैं कि गेम को स्लो किया जा रहा है और जब बड़ा मैच होता है आप गेम को स्लो करके खेलना चाहोगे और ज्यादा रिस्क टेक, ज्यादा रिस्क लेना नहीं चाहोगे, तो वही इंडियन टीम की भी स्ट्रैटेजी है।
बिल्कुल
और पिछले जितने मैचेस हुए हैं ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं देखने को हमें मिलते इंडिया ईरान के बीच में, क्योंकि ऑलरेडी ईरान की डिफेंस इतनी स्ट्रांग है तो उसके सामने ज्यादा अ, मतलब कोशिश नहीं करनी चाहेगी इंडियन रेडर्स, ज्यादा कोशिश नहीं करने चाहेंगे, तो अच्छा है गेम को स्लो करके खेल रहे।
नहीं देखने को गेम प्लान ही एक्चुअली आदि भाई थोड़ा सा कॉशियस हो जाता है, थोड़ा सा रिलैक्स होके खेलते हैं और सावधान होके खेलते हैं जब बात आती है Iran vs India के मैच की। और दोनों ही टीमें काफी सॉलिड नजर आ रही हैं, जहां इंडियन टीम भी कई सारे स्टार खिलाड़ियों के बगैर खेल रही है, वहीं दूसरी तरफ अगर ईरान की बात की जाए कई बड़े खिलाड़ी नहीं, उनके रेगुलर कैप्टन फजल अत्रा चली नहीं है, जिनको pkl में सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस है, सबसे ज्यादा मैचेस खेलने का, टीम को लीड करने का।
बिल्कुल सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट उन्हीं के नाम है pkl के हिस्ट्री में।
बिल्कुल, इनफैक्ट पिछला सीजन यहां पर पुनेरी पलटन की तरफ से खेलते रहे, फाइनल तक का सफर तय किया था, कैप्टेंसी लीड कर रहे थे पुनेरी पलटन की। यहां पर मोहित गोयत और असलम इनामदार उन्हीं की टीम में थे, जानते होंगे भापते होंगे, लेकिन टीम में नहीं है तो बात कमी करेंगे।
वो
लेकिन असलम इनामदार यहां पर रेड करते हुए तीन का डिफेंस भेद पाएंगे या नहीं, सुपर टैकल के शानदार चांसेस है और एक पॉइंट यहां पर लेके दो ले गए, यहां पर दो पॉइंट क्लेम कर रहे हैं, दो पॉइंट मिल गए हैं।
दो ले गए पॉइंट, बहुत ही बढ़िया मल्टी।
मल्टी पॉइंट रेड करते हुए असलम इनामदार, टीम को आठवां पॉइंट मिल गया है, दो खिलाड़ी और एक उम्मीद होगी कि ऑल आउट की उम्मीद होगी, आखिरी खिलाड़ी बचे हैं ईरानी के लिए और एक नंबर खिलाड़ी है हैदर, पांचवी रेड कर रहे हैं, सात रेड कुछ कर, कुल करी हैं आदि भाई और पांचवी रेड हैदर कर रहे हैं।
आखिरी खिलाड़ी बचा है और हम्म
तो नंबर एक रेडर जर्सी में जैसे नंबर एक है वैसे ही नंबर एक खिलाड़ी भी है ईरान की रेडिंग में,
और एक ही खिलाड़ी बचे हैं ईरान के लिए मैट पर अभी, और वो जो टैकल था वो नितेश के नाम गया था। अगर आपको नोट डाउन करना है कर लें। और बिल्कुल, और ये ऑल आउट की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी, अंदर गए नहीं, बोनस उनके लिए खुला छोड़ दिया गया था, बोनस लेके आप अंदर आ जाएं, बट सेल्फ आउट हो गए, वो खुद लॉबी में चले गए जानबूझ के।
नितेश के नाम गया था।
स्ट्रैटेजी इंडियन टीम को पॉइंट नहीं देना था उनको, सेल्फ आउट हो गए, जिसकी वजह से इंडियन टीम को पॉइंट तो नहीं मिला, लेकिन पहला ऑल आउट इन्फ्लिक्ट कर दिया ईरान के ऊपर। पहला ऑल आउट ईरान खा चुकी है। इंडिया 11-5 से लीड कर रहा है। Shadloo back on court, Pawan versus Shadloo. Pawan right पे आ, को, कोशिश यही कर रहे हैं कि शादलू पे अटेम्प्ट करें, लेकिन देखना है शाद
और शादलू को इस मैच में आदि भाई एक बार आउट कर भी चुके हैं pawan Sherawat, और शादलू कुल अभी तक दो बार आउट हुए हैं, एक बार असलम इनामदार ने इनको बाहर भेजा है और दूसरी बार जो पहली बार था बेसिकली मैच में वो pawan Sherawat.
बिल्कुल। और किक की कोशिश और बहुत बढ़िया सुपर डुपर रेड,
और यहां से मिल गए तीन पॉइंट, सुपर रेड हो सकती है, सुपर रेड का शानदार मौका। और कितने पॉइंट ले गए हैं pawan Sherawat?
तीन पॉइंट तो बनते, दो ही मिले। क्या वो किक कनेक्ट नहीं हुआ था? दो पॉइंट अभी रेफरी ने दिए हैं, बट शायद मेरे हिसाब से तीन भी मिल सकते थे।
रेक्टिफाई करने चाहिए इसे, एक्चुअली करना चाहिए क्योंकि मल्टी पॉइंट रेड है ये ऑलरेडी आदि भाई।
जी, दो पॉइंट तो दिया रेफरी ने, तो दो पॉइंट और पवन अभी क्लेम कर रहे थे, टाइम आउट भी लेने का इशारा कर रहे थे। क्या कुछ जद्दोजहद चल रही है दोनों टीमों के बीच में, गुफ्तगू हो रही है, कार्ड भी दिखा सकते थे रेफरी यहाँ पे, लेकिन रेड कंटिन्यू करने के लिए बोला। ईरान के टीम के सात नंबर के जर्सी के प्लेयर रेड पे हैं। थोड़ा इनएक्सपीरियंस टीम है, ज्यादा एक्सपीरियंस कैरी नहीं कर रही है ईरानियन टीम मोहम्मद रजा शादलू के अलावा, जो कि pkl में तो अपना जलवा बिखेर चुके हैं ऑलरेडी। 2018 के कबड्डी मास्टर्स में भी लेफ्ट कॉर्नर पे खेल रहे थे ईरान के लिए, तो उनको एक्सपीरियंस है। और ये है रनिंग हैंड टच नितेश पे, नितेश अपने आप को पीछे नहीं खींच पाए और एक पॉइंट मिल चुका है यहाँ पे ईरान को। रनिंग हैंड टच बहुत अच्छा किया था, लॉबी का अच्छा इस्तेमाल किया pawan Sherawat.
और आज ईरानियन टीम का पहला रेड में पॉइंट है। अभी तक जितने भी रेडिंग में पॉइंट आए हैं आदि भाई वो सिर्फ आए हैं डिफेंस में या तो रेडिंग में।
हम्म
अगर एक और पॉइंट यहां पर ले गए। और अब यहां पर बात करें आठ नंबर खिलाड़ी शादुलू से गलती हुई है, pawan Sherawat को एक और पॉइंट जाता हुआ।
हम्म कैप्टन, एक तरफ इंडियन कैप्टन सीना तान के चल रहे हैं, दूसरे तरफ शादलू थोड़ा इनएक्सपीरियंस दिखा रहे हैं। टीम उनको थोड़ा रुकना चाहिए मैट पे। और ये ये रेडर जो है मुझे याद दिलवा रहे मिराज शेख की, उनके तरह बॉडी लैंग्वेज है इनकी, तो मिराज शेख की याद दिलवा रहे हैं मेरे को ये खिलाड़ी। और देखना इस रेड में क्या होता है, पॉइंट आएगा कि नहीं, क्योंकि अच्छा शफल मूवमेंट इनका अच्छा है, गेम प्लान इनकी अच्छी है, ज्यादा अंदर जा नहीं रहे, कोशिश नहीं कर रहे। और एम्प्टी रेड एक बार हम चाहेंगे प्रोडक्शन टीम जरा रिफ्रेश कर दे, अटक गई थी स्ट्रीम।
यहाँ पर अटक गई थी, लेकिन असलम इनामदार बिल्कुल नहीं अटकेंगे। और आदि भाई असलम इनामदार पांच का यहाँ पर डिफेंस है और पांच के डिफेंस को भेदने में काफी आसानी होती है। असलम मल्टी पॉइंट रेट्स के लिए जाने जाते हैं और इसीलिए pkl इनका जो नवा सीजन था वो काफी शानदार गया था।
हम्म
हालांकि थोड़ा लास्ट में आके निगल हुआ था, इनको इंजरी कंसर्न जरूर हुए थे, लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो सफर अभी तक दोनों ही सीजन असलम इनामदार के नाम रहे हैं। बात करें स्कोर लाइन की, चौदह से छह से भारतीय टीम आगे है। ऐसा एक्सपेक्ट तो आदि भाई नहीं किया था हमने, एक्चुअली नहीं किया था।
और मिड मिड रेड कुछ बातें चल रही हैं, सुरजीत, पवन और रेडर ईरान के तीनों इन्वॉल्व थे उस बातचीत में। मिड रेड बातचीत करने पे कार्ड भी दे सकते हैं रेफरी, वार्निंग कार्ड जो ग्रीन कार्ड होता है। और टच की क्लेम कर रहे हैं pawan Sherawat के ऊपर, पवन ने डिनाई किया है। क्या रेफरी पॉइंट देंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। पवन का क्लेम सही था कि टच नहीं हुआ उन पे। अर्जुन देशवाल रेड करने जाएंगे और पॉइंट दे दिया। ज्यादा जर्स किस बात पे बात हो रही है? कह रहे हैं जर्सी को टच हुई थी ईरान के प्लेयर।
और यहाँ पर इतनी ज्यादा कश्मकश लगी हुई है, कार्ड जरूर देखने को मिल सकता है यहाँ पर, क्योंकि रेफरी का निर्णय आखिरी निर्णय होता है kabaddi में।
कार्ड मिला, कार्ड मिला pawan Sherawat को कार्ड मिला, वो प्लेयर को भी कार्ड मिला, दोनों को एक एक कार्ड मिल चुका है। ये वार्निंग कार्ड होता है। pawan Sherawat अभी भी इंगेज्ड है बात करने में।
अब जब पॉइंट मिली, कार्ड मिली गए तो थोड़ा सा और कह लेते हैं, थोड़ा वार्तालाप, लेकिन क्या येलो कार्ड मिल सकता है, दो मिनट सस्पेंशन।
नहीं, ये, येलो कार्ड भी मिल सकता है, फिर दो मिनट का सस्पेंशन हो जाएगा।
अर्जुन देसवाल मैट पर, अर्जुन देसवाल पांच का डिफेंस, अभी तक कुछ कमाल ऐसा नहीं दिखा पाया अर्जुन।
आ पॉइंट ले सकते थे वहां पे, थोड़ी सी और कोशिश करते हैं, आ, आ, ज्यादा कोशिश करने की ट्राई कर रहे हैं इस रेड में, लेकिन नहीं, खाली हाथ वापस आए, वापस अर्जुन देशवाल।
और अर्जुन के नाम अभी तक आदि भाई तीन रेड एक भी पॉइंट अपने नाम नहीं कर सके हैं। चौदह छह से हालांकि भारतीय टीम जो है वो ऑलरेडी लीड कर रही है, अच्छा खासा लीड कर रही है। एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि इतना लंबा गैप होगा, ऐसा था कि क्लोज डाउन चलेगा मैच, लेकिन अभी तक शानदार और एक पॉइंट अपने नाम कर लिया है। बाहर किसको किया है? parvesh bhainswal को किया है, नौ नंबर जर्सी के खिलाड़ी parvesh bhainswal बाहर, और आज parvesh bhainswal पहली दफा बाहर हुए हैं। हालांकि अभी मैच की शुरुआत हुई है, फर्स्ट हाफ खत्म होने में साढ़े चार मिनट का समय शेष है। चौदह सात, सातवां पॉइंट अपने नाम कर लिया है नौ नंबर की जर्सी में parvesh bhainswal को शानदार रेड करते हुए बाहर कर दिया है। अब यहां से pawan Sherawat, कितने पॉइंट्स यहां पर अवेलेबल है? यहां पर बोनस, बोनस भी अवेलेबल है और pawan Sherawat ने बोनस ले लिया है। अटेम्प्ट तो कर दिया है आदि भाई, बोनस है, क्लियर बोनस है कि नहीं है?
बिल्कुल
खाली छोड़ दिया था एक नंबर खिलाड़ी हैदर,
बोनस, बोनस मेरे को लग रहा है मिल चुका है pawan Sherawat को। और देखा जाए क्या रेफरी का डिसीजन है, रेफरी ने मिल गया।
बोनस मिल गया। काफी इजीली बोनस दे रहे हैं क्योंकि pawan Sherawat आदि भाई जिस फॉर्म में है, यहां से कोई भी खिलाड़ी जो है, कोई भी डिफेंसिव खिलाड़ी जो है चांस नहीं देगा, एडवांस टैकल के लिए नहीं जाएगा, खासकर pawan Sherawat जैसे अच्छे तबके के खिलाड़ी को।
हम्म अनुभवी रेडर के बिल्कुल। और लॉबी में जाने से बचे यहाँ पे ईरान के प्लेयर, और इन्हीं की बात कर रही है। थोड़ा पिछले रेड में भी आए थे तो इतना बहस हुआ था।
और इन, इनकी वजह से एक गहमा गहमी हुई थी और कार्ड मिला था दोनों ही टीमों के खिलाड़ियों को।
बिल्कुल।
ये भी सात नंबर जर्सी के खिलाड़ी कार्ड पर चल रहे हैं, pawan Sherawat भी कार्ड पर चल रहे हैं, सत्रह नंबर pawan Sehrawat, captain leading from the front.
टीम की। और अभी तक मैट पे मैट पे वापसी नहीं कर पाया मोहम्मद रजा शादलू जो कैप्टन है ईरान के। अगला उनका रिवाइवल होगा, लेकिन उससे पहले ईरान को एक पॉइंट लेना होगा। क्यों की कोशिश, दो पॉइंट वापस से,
दो पॉइंट, फिर से दो पॉइंट, एक और मल्टी पॉइंट रेड यहाँ पर करते हुए pawan Sherawat टीम के कप्तान लगातार मल्टी पॉइंट रेड आदि भाई करते जा रहे हैं।
जो बहुत बढ़िया। जी।
तीन मल्टी पॉइंट रेड ऑलरेडी कर चुके हैं। सुपर रेड का चांस हालाँकि बना था, लेकिन सिंस रिप्ले हो नहीं रहा है, रिप्ले दे नहीं सकते, तो चांस जो बना था उसे एक और पॉइंट में कन्वर्ट नहीं कर पाए।
हम्म। हाँ।
लेकिन कुछ गहमा गहमी बैक ऑफ द मैट चल रही है, कोचिंग एक्चुअली कोचिंग स्टाफ में चल रही है।
उधर भी कार्ड दिखाया जा सकता है ईरान के, या ईरान के कोच कुछ क्लेम करना चाह रहे हैं कि वहाँ दो पॉइंट नहीं थे, डैश हो चुके थे pawan Sherawat, बाहर से हाथ आया, शायद ये अपील होगी उनकी, लेकिन रेफरी ने डिनाई किया है और दूसरे रेफरी बात करने गए, इनको भी कार्ड मिल सकता है।
और कबड्डी जैसे खिला खेल में आदि भाई आप रेफरी की अवहेलना नहीं कर सकते, क्योंकि ऑलरेडी आठ से दस रेफरी लगे होते हैं जिनकी निगाह सिर्फ इन छोटी छोटी हरकतों पर होती है।
जी।
तो
लाइंसमैन आके कुछ रेफरी को बता रहे हैं कि कुछ हुआ वहाँ इंसिडेंट या पहले,
दो पॉइंट की नहीं, वो कह रहे हैं कि एक पॉइंट <clears throat> दो पॉइंट का कुछ क्लेम है। अब यहाँ से दो चीजें यहाँ पर सामने आ रही हैं, या तो pawan Sherawat पहले ही बाहर चले गए थे पवन, नहीं तो डैश कर दिया गया था।
अभी देखना होगा।
ये दो बातें सामने आ रही हैं, या तो एक पॉइंट के लिए यहाँ पर जद्दोजहद है कि एक ही पॉइंट था, दो नहीं दिए जाने चाहिए थे, लेकिन दो ही दिए गए हैं, फायदा कुछ हुआ नहीं है। चार खिलाड़ी मैट पर, ईरानियन रेडर रेड करने के लिए उतरे हैं। सात नंबर खिलाड़ी पिछली बार पॉइंट लेकर गए थे और गहमा गहमी भी इन्हीं के कारण शुरू हुई थी, तो सात नंबर खिलाड़ी एक और, और शानदार ब्लॉक,
हम्म। और सामने से सुरजीत का ब्लॉक आता हुआ। सुरजीत ने पिछले तीन दिनों में दिखाया है कि ब्लॉक एक्सपर्ट है वो, इंडिया के ब्लॉकिंग किंग है, क्योंकि सामने से आके ये ती, मतलब चौथे दिन में चार मैच के, तीन दिन में चार मैच के लिए चारों मैच में ब्लॉक।
दस से ज्यादा <clears throat> टैकल पॉइंट अपने नाम कर चुके हैं, जिसमें से पाँच सिर्फ अकेले सोलो ब्लॉक से आए हैं आदि भाई।
हम्म। और असलम तीन की डिफेंस में सुपर टैकल ऑन है, क्या?
पिछली बार दो पॉइंट निकाले थे तीन के ही डिफेंस से और फिर ऑल आउट दिया था ईरानियन टीम को।
हम्म।
क्या असलम एक बार फिर से कारनामा दोहरा पाएँगे?
कोशिश करेंगे, क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं, पेस अच्छा है इनके पास। नहीं, इस बार ज्यादा रिस्क नहीं लिया, रिस्क नहीं लिया उनको।
खाली जा रहे हैं। एक्चुअली सुपर टैकल के जहाँ जहाँ चांसेस हैं वहाँ भारतीय टीम को बचना ही चाहिए, क्योंकि ईरान की टीम कमबैक कर सकती है, काबिलियत है।
हम्म।
और एक पॉइंट यहाँ पर नहीं बच गए, बचते बचते बचे parvesh bhainswal.
बिल्कुल, वेयर इज फजल? फजल नहीं है, फजल नबी बख्श दोनों टीम में नहीं है ईरान के, इसीलिए एक्सपीरियंस की कमी थोड़ी दिख रही है ईरानियन टीम में। गेम इंडिया ने स्लो कर रखा है क्योंकि वो ऑलरेडी लीड में आ चुके हैं, लेकिन देखना ईरान के प्लेयर्स को भी कोशिश करना होगा वापसी के लिए, रेड में अटेम्प्ट करने होंगे थोड़े बहुत। तीन की डिफेंस में pawan Sherawat आए हैं इस बार, सो सुपर टैकल वापस से ऑन है, नंबर छह की जर्सी पे अटैक करना चाहेंगे, अटैक करके वहाँ से निकलने के अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्या रनिंग हैंड टच के लिए जाएँगे या टो टच के लिए जाएँगे, देखना देखना होगा, pawan Sherawat कोशिश तो कर रहे हैं अटैक करने की नंबर छह की जर्सी पे, अभी वापस से देखना होगा कि खाली रेड भी करके जा सकते हैं। जी बिल्कुल खाली रेड करके निकल चुके हैं pawan Sherawat इस मौके पे। आ,
अगर बात करें भारतीय रेडिंग की, रेडिंग डिपार्टमेंट काफी सॉलिड रहा है और वेयर एज दूसरी तरफ आ, सामने वाली जो टीम है उसने रेड करते हुए इतने चांसेस आदि भाई क्रिएट करे हैं, लेकिन क्रिएट करने के अलावा ज्यादा अंदर अभी भी नहीं जा रहे हैं। इनएक्सपीरियंस है, बड़े खिलाड़ियों की कमी ईरान को खल रही है और बड़ा टूर्नामेंट है। 2018 के बाद आदि भाई बड़ा टूर्नामेंट हो रहा है कोई, लेकिन आगे चल के पूरा साल एक्शन पैक्ड रहने वाला है। अभी दो महीने बाद बारी आएगी एशियन गेम्स की, बड़ा टूर्नामेंट, वहां पर फजल अत्राचली वापसी कर सकते हैं, कई नामी गिरामी खिलाड़ी वापसी कर सकते हैं।
हम्म।
अबोजर मेघानी हो गए, आदि ओस्त्रो हो गए, तो कई सारे नामी गिरामी खिलाड़ी ऑलरेडी कर सकते हैं वापसी। तीन के डिफेंस में असलम इनामदार पॉइंट ले जा सकते हैं और शानदार टैकल या और
ओ सुपर टैकल, सुपर टैकल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी रेड जारी है, लेकिन अंत में अंत में सुपर रेड हो सकती थी यहां से।
अंत में जाके बहुत ज्यादा क्लोज डाउन कर दिया, सुपर टैकल ले लिए गए, लेकिन असलम इनामदार ने आधी भाई पूरी कोशिश करी थी, इंचेस का मार्जिन था, क्रॉस कर जाते और एक और ऑल आउट, एक बड़ी रेड हो सकती थी भारतीय टीम के लिए।
जी बिल्कुल, बहुत बड़ी रेड होती।
लेकिन यही तो खासियत है कबड्डी के खेल की कि इंचेस में मार्जिन्स का एरर और आपसे मैच छिन सकता है, पॉइंट लंबे हाथ से दूरी हो सकती है।
हम्म।
पॉइंट में शादलू की वापसी हो गई है नंबर आठ जर्सी
कप्तान फाइनली वापस आ चुके हैं मैट पे। क्या रेड के लिए भी जाएंगे? नहीं, अभी तो नहीं चांस लेना चाह रहे हैं, लेकिन अच्छी रेड की थी कल शादू ने, देखा था हमने, सब्स्टिट्यूट होके आए बारह नंबर के खिलाड़ी और आते ही बोनस लेना चाह रहे हैं अपनी जल, जल्दीबाजी में बोनस, और शायद ले लिया इस बार। टो टच की अच्छी कोशिश, ओ क्लेम कर रहे हैं टो टच, parvesh bhainswal ने सीधे मना किया, कोई टो टच नीचे मेरे पे टच नहीं हुआ है।
खेल के लिए।
तो ये भी देखना इंपॉर्टेंट होगा कि अभी क्या होता है, क्योंकि बारह नंबर की जर्सी वापस गए हैं और पॉइंट नहीं दिया गया है उनको, बिल्कुल बोनस भी नहीं दिया गया।
और अभी भी जद्दोजहद चल रही है और ऐसी जद्दोजहद तो हम आदि भाई देखते ही रहेंगे। ईरान हल्की टीम बिल्कुल भी नहीं है और पॉइंट गया है इंडियन टीम के पक्ष में। मेरे ख्याल से डू और डाई रेड थी, खाली हाथ गए हैं और इसीलिए बाहर कर दिया गया है।
हम्म।
फर्स्ट हाफ का समापन, आखिरी रेड होने वाली है फर्स्ट हाफ की। pawan Sherawat खाली हाथ जाएंगे, रिस्क बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि तीन का डिफेंस है और शादलू काफी ज्यादा रेड हॉट फॉर्म में ऑलरेडी है।
रिस्क नहीं लेना चाहेंगे। हम्म।
इंडियन टीम के खिलाफ हालांकि इतना फॉर्म नहीं रही है। मेरे ख्याल से शादलू पहला इंटरनेशनल मैच खेल रहे हैं इंडियन टीम के अगेंस्ट आदि भाई।
नहीं नहीं खेल चुके हैं दुबई कबड्डी मास्टर्स में, और ये हाफ टाइम 19-9 से भारत आ गए इस बहुत बड़े महामुकाबले में। 19-9 से भारत ने लीड बनाया इस हाफ टाइम में। और आप मतलब क्या आपके
बात करना चाहेंगे सबसे पहले कि जो अभी तक का मुकाबला रहा है 18-9 से भारतीय टीम आगे चल रही है। पॉइंट में pawan Sherawat के नाम रहे हैं 6, 3, 9 पॉइंट रह चुके हैं, एक पॉइंट दूर हैं। यहां पर बात करें तो अभी सुपर 10 से, लेकिन ओवरऑल मैच काफी शानदार जा रहा है। और बता दें कि this video, this live has been which is set up for you guys, जो हमारा लाइव चल रहा है already, live broadcasting Hindi commentary, this is brought to you by OSM, जो आप पूरा यहां पर माहौल देख रहे हैं ओमेगा सी की मोबिलिटी, आप जाके यहां पे विजिट करें और आपको ऑटोमोबाइल सेक्टर का एक बहुत ही सुनहरा सफर देखने को मिलेगा।
ओमेगा बिल्कुल। ईवी में
ई व्हीकल्स के दुनिया में एक नया पहल कह सकते हैं आदि भाई, और काफी शानदार अभी तक का ओएसएम ओमेगा सी की मोबिलिटी का भी सफर रहा है।
बिल्कुल।
ई व्हीकल्स एक पैराडाइम शिफ्ट कह सकते हैं इंडियन मार्केट में लाए हैं ओवरऑल वर्ल्ड वाइड ओएसएम।
हम्म।
तो आप जरूर विजिट करें ऑटोमोबाइल सेक्टर की इस नई पहल में। बात करें इंडियन टीम के मुकाबले की, तो भाई आदि भाई मैच किस रुख की तरफ जा रहा है?
हम्म।
इंडियन टीम वन साइडेड खेल रही है और सेकंड हाफ कैसा रहेगा, क्योंकि अभी तक जितने भी मुकाबले देखने को मिले हैं ईरान फर्स्ट हाफ में इतना अच्छा नहीं कर पाता है, लेकिन सेकंड हाफ में पता नहीं कौन सी स्ट्रैटेजी बना के आते हैं कि वापसी करते हैं और बहुत शानदार वापसी रहती है।
हम्म। <laughs> बिल्कुल इंडियन टीम की स्ट्रैटेजी यही थी शुरुआत से कि थोड़ा गेम स्लो खेलेंगे, पहले डिफेंस को भापेंगे, क्योंकि ईरान के प्लेयर्स अपने डिफेंस अपने डिफेंडर्स के लिए जाने जाते हैं, अपने डिफेंस के लिए जाने जाते हैं कि उनका डिफेंस बहुत स्ट्रांग होता है। लेकिन पहले इंडियन प्लेयर्स ने, इंडियन रेडर्स ने भापा कि कितनी खतरा है, कितना डेंजर है, उसके बाद उन्होंने पॉइंट्स पे पॉइंट्स लाना शुरू किया। और pawan Sherawat जैसा कि आपने बताया नौ पॉइंट्स फर्स्ट हाफ में ही,
9 पॉइंट्स अर्जित कर चुके हैं। असलम इनामदार के नाम 3 पॉइंट रहे हैं, 1 पॉइंट परवेज, 1 सुरजीत और 1 नितेश के नाम रहा है अभी तक।
मतलब कप्तान pawan Sherawat और असलम इनामदार ने वो काम किया जिससे जिसकी उम्मीद थी। और मेरे हिसाब से अर्जुन देशवाल को सब्स्टिट्यूट कर दिया जाएगा इस हाफ के बाद। नवीन कुमार, naveen express जो हमें कल भी नहीं खेलने को दिखे थे, वो आज हमें दिख सकते हैं। उनके साथ सचिन, जिनका मैं तो इंतजार कर रहा हूं कि उनकी और शादलू की जो बैटल होगी, क्योंकि वो राइट लेफ्ट कॉर्नर पे ही अटैक करते हैं, तो सचिन भी आप बिल्कुल वो।
सचिन तंवर और सचिन वार्म अप भी कर रहे हैं, तो यहाँ चेंजेस देखने को जरूर मिलेंगे, लेकिन एक इंटरेस्टिंग नाम है naveen express की देखने।
और खुशखबरी, नवीन भी जर्सी पहनने की तैयारी कर रहे हैं, शायद नवीन भी आने वाले हैं मैट पे। सचिन तो आने के लिए पूरे बेसब्र हो रहे हैं।
और कई सारे हमारे साथ भाई लोग जुड़े हुए हैं, वंशु भाई हैं, इसके अलावा विपुल भाई है, सब कह रहे हैं सुनील कुमार क्यों नहीं आए हैं। तो आ, मतलब बता दें ये तो बड़ी खबर एक्चुअली है ही, क्योंकि ऑलमोस्ट सीजन निकल चुका है, 4 दिन का टूर्नामेंट था, तीसरा दिन है आज, कल आखिरी दिन है, आखिरी मुकाबला लीग स्टेज का भारतीय टीम हांगकांग के खिलाफ खेलेगा और फाइनल India vs Iran, और यही मुकाबला देखने को मिलेगा दोपहर में 2 से 2:30 के बीच में।
हम्म कल आखिरी दिन है।
और लेकिन सुनील कुमार अभी तक नहीं है, सुनील कुमार मलिक।
हम्म।
रीजन यही है कि वीजा इश्यूज थे, अभी तक साउथ कोरिया ही नहीं आ पाए हैं, इंडिया में ही फंसे रह गए और कहीं ना कहीं कमी खलती नजर आ रही है।
बिल्कुल। बहुत कमी खलती हुई नजर आ रही है, मतलब कमी खलती हुई नहीं नजर आ रही है एक्चुअली कहा तो, तो pawan Sherawat ने
एक्चुअली आदि भाई एक pawan Sherawat लीड बहुत अच्छे से कर रहे हैं, लेकिन कमी एज इन बेंच स्ट्रेंथ की जब हम बात करते हैं तो इंडियन टीम के पास बेंच स्ट्रेंथ बहुत सॉलिड है।
हाँ। अच्छा।
ऑलरेडी pkl ने इतने खिलाड़ी दे दिए आदि भाई कि यहां पर बात करें ओवरऑल लाइनअप के अलावा भी देखेंगे बहुत बड़े बड़े स्टार खिलाड़ी, pardeep narwal, राहुल चौधरी
जी। अब बट मेरा मेरा मानना है कि अगर इंडिया की अंडर 23 टीम भी आती तो वो भी शायद इस tournament में जीत हासिल कर सकती थी।
जीत हासिल कर सकती थी, एक्चुअली कर सकती थी। और फर्स्ट हाफ जैसा रहा है अभी तक, ईरान की टीम घुटने टेके हुए हैं, डिफेंस अभी तक इतना सेटल नहीं नजर आ रहा है, रेड में रेडर्स अंदर नहीं जा रहे हैं और अप्रोच सेकेंड हाफ में चेंज होती दिखेगी, जरूर दिखेगी।
हम्म।
लेकिन अभी तक अगर पॉइंट की नजर डालें तो 18-9 चल रहा है, 9 पॉइंट से भारतीय टीम लीड कर रही है। मनिंदर सिंह भी नहीं है बिल्कुल यहां पर। मनजीत चिल्लर ने देखिए लोकेश भाई संन्यास की घोषणा तो नहीं करी है, लेकिन अब वो लेजेंड हो गए हैं।
मनिंदर हम्म।
और लेजेंड इसलिए क्योंकि कोचिंग की कमान ऑलरेडी संभाली है, पिछले सीजन संभाली थी।
बिल्कुल।
अंकुश राठी भी नहीं है, कई सारे बड़े-बड़े खिलाड़ी नहीं है।
और
विवेक भाई कह रहे हैं ऑक्शन कब है, तो ऑक्शन अराउंड आदि भाई कब हो सकता है?
अगस्त अगस्त में ऑक्शन होने के बहुत चांसेस है और नवंबर में pkl का दसवां सीजन होने के चांसेस है। आपको वीडियो भी आ जाएगी खबर कबड्डी की आज शाम में या कल तक आपको वीडियो भी मिल जाएगी, जिसमें बहुत सारे इंफॉर्मेशन होंगे, कोचेस के बारे में भी pkl teams के इंफॉर्मेशन होगी, कौन से टीम को कौन कोच करेंगे, ये सब इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा इसी चैनल पे। और हम बहुत नजदीक है दोस्तों एक मिलियन सब्सक्राइबर के। आपने तीन दिनों से इतना प्यार दिखाया है, कल फाइनल है और फाइनल भी इंडिया ईरान के बीच, इसी बीच सेकेंड हाफ शुरू हो गया है, लेकिन आप ऐसे ही प्यार कंटिन्यू करें। एक लाख सब्सक्राइबर से, एक मिलियन सब्सक्राइबर से सिर्फ दो हजार,
ये 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स से 2000 दूर हैं। और यहां पर आस्क होगी भाई, जितने भी लोग हमारे khelnow को चाहने वाले लोग हैं, सभी को कहूंगा कि लाइक शेयर फॉलो तो कर ही रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइब कर दें। 1 मिलियन तक पहुंच जाएंगे तो हमें खुशी होगी।
बिल्कुल रनिंग हैंड टच की कोशिश और अपील हो रही है कि वो लॉबी में चले गए बिना टच किए, कि देखना होगा।
और
बिल्कुल ईरान टीम को पॉइंट मिला, यहां पे शायद ईरान टीम को पॉइंट दे दिया गया है जी।
कश्मकश चली और पॉइंट दे दिया गया है ईरान की टीम को। pawan Sherawat लॉबी में चले गए।
हम्म
मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं टेक्निकल जो इतनी एनहांसमेंट हम देखते हैं pkl में, इस championship में आदि भाई नहीं देखने को मिल रहा है, क्योंकि कैमरा का इस्तेमाल नहीं हो रहा है, कैमरा एंगल्स को यूज नहीं किया जा रहा है।
हम्म जी, वो शायद
<clears throat> जो डिसीजन रेफरी का है वही लास्ट डिसीजन है,
कबड्डी वर्ल्ड कप के लिए शायद बचाया जा रहा है।
बचाया जा रहा है। इलेक्ट्रिसिटी और टेक्निकल एडवांसमेंट जो देखने को मिलता है वो बचाया जा रहा है।
बिल्कुल। ओह, बढ़िया हैंड टच की कोशिश थी भाई साहब, पॉइंट भले ही हासिल नहीं कर पाए एक नंबर, लेकिन अच्छी कोशिश थी और इसलिए ताल ठोकते हुए दिख रहे हैं वो
और सुजीत के खिलाफ पॉइंट एटलीस्ट अब भारतीय टीम को जो डिफेंस है वो थोड़ा सॉर्ट करना पड़ेगा क्योंकि सेकंड हाफ में ईरान की टीम अच्छा खेलती है। असलम इनामदार रेडिंग पे हैं और अभी तक असलम इनामदार का दिन वैसे नहीं रहा है जैसे हमने पिछले दो मैचेस में देखा, सुपर टेन लगाया था। अभी तक चार पॉइंट अपने नाम कर चुके हैं असलम और यहां से चार का डिफेंस क्या भेद पाएंगे आदि भाई? स्पीड काफी अच्छी है और लेकिन थोड़ा सा यहां पर देखा कि स्लिप हुए हैं आदि भाई, स्लिप हुए हैं थोड़ा सा और इसीलिए वापस आ गए।
और रिस्क नहीं लिया वो। हाँ
ये तो कहिए बैक ऑफ द बैक नहीं दिखा रहे थे, नहीं तो ग्रैब कर लिए जाते यहाँ पर।
बिल्कुल,
बात करेंगे एक नंबर रेडर, नहीं सात नंबर ईरानियन रेडर और
सात नंबर नहीं, शादलू आए एक्चुअली। अब देखो शादलू आए रेड पे, कप्तान कप्तान रेड कर सकते हैं, शादलू रेड कर सकते हैं।
शादलू आए हैं। ओ भाई साहब यहाँ पर मतलब,
बहुत लोगों को ये नहीं पता होगा, लेकिन शादलू एज अ ऑलराउंडर रजिस्टर्ड है pkl में भी, तो वो रेड में भी अपना कमाल दिखा सकते हैं।
और सेकंड हाफ बीतने मतलब सेकंड हाफ शुरू हो चुका है और अर्जुन देसवाल अभी भी खाता खोलने से दूर हैं।
हम्म,
क्या खाता खोल पाएंगे आज अपने दिन का? ईरान की टीम अभी तक अच्छा खेली है, मौके इतने ज्यादा नहीं दिए हैं। pawan Sherawat और असलम इनामदार को छोड़कर कोई भी रेडिंग में पॉइंट नहीं ला पाया।
और बढ़िया टैकल वहीं लिटा दिया अर्जुन देशवाल को, और मेरे को लगता है
और क्या चलते यहाँ पर बहुत ही शानदार टैकल कर लिया गया है, सिंगल लेग होल्ड और हिलने भी नहीं दिया आदि भाई।
हिलने भी नहीं दिया वहीं।
बाकी खिलाड़ी अगर नहीं भी आते तो वाहिद छह नंबर जर्सी के खिलाड़ी ने पकड़ लिया था, ग्रैब कर ली थी और कोई मौका नहीं दिया अर्जुन देसवाल को।
हम्म,
अर्जुन देसवाल अभी भी एक भी पॉइंट नहीं ला पाए हैं। कई सारे हमारे साथ जो भाई लोग जुड़े हुए हैं कह रहे थे कि अर्जुन देसवाल को हटाओ और सचिन को लाओ, तो क्या यही एक पहला चेंज जो देखने को?
बिल्कुल यही और बहुत बढ़िया टैकल नितेश के द्वारा, बहुत बढ़िया एंकल होल्ड किया यहाँ पे नितेश ने, और बिल्कुल बाकी टीम आ गई थी तुरंत सपोर्ट के लिए, जैसे ही एंकल पकड़ा था नितेश ने, बहुत ही मतलब एंकल में चोट पहुंचा सकते थे, इतना जोर का एंकल पकड़ा था।
और नीतीश के दिन का दूसरा पॉइंट यहां पर, और यही तो इस शानदार खिलाड़ी की यहां पर दरकार होती है आदि भाई। एक pkl सीजन में 100 पॉइंट pawan Sherawat रेड पे, शादलू के निगाह में है उनके पैर।
लेकिन लेकिन शादलू के रंग अभी तक रंग अभी तक दिखे नहीं है इस मैच में।
शादलू जिस तरह से आदि भाई pkl में चले हैं ना, मुझे लगता है कभी भी खतरा पैदा कर सकते हैं।
हम्म
और देखिए निगाहें उनकी सिर्फ पैर पर है, बैक जैसे ही दिखेगी, रनिंग टैकल भी देखने को मिल सकता है।
हम्म और ये ईरानियन प्लेयर की खासियत भी होती है कि जब वो डिफेंस करते हैं शादलू ही रेड में आ गए। लीजिए क्या पॉइंट लेके जा पाएंगे, ये देखना इंटरेस्टिंग है कि
pkl में कई सारी रेड करी है आदि भाई ऑलरेडी इन्होंने।
हाँ बिल्कुल। और वो फाइनल में जो pkl सीजन आठ का भी जो फाइनल था उसमें भी इन्होंने लास्ट में इनको भी रेड करना पड़ा था, आ, लेकिन अभी पॉइंट लेके वापस नहीं जाएंगे। लेकिन नहीं भाई,
नितिन भाई पूछ रहे हैं रिव्यू नहीं होता क्या भाई? तो नितिन भाई यहाँ पर कैमरा एंगल्स जैसे हम pkl में देखते हैं कि कैमरा एंगल्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, तो इसमें इस्तेमाल हो नहीं रहा है और यही रीजन है कि अभी तक यहाँ पर इतना गेम देखने को नहीं मिला है। जो रिव्यू वगैरह pkl में देखते हैं वो रिव्यू का सिस्टम यहाँ पर नहीं है। तो बात करें असलम इनामदार एक बार फिर से चार का डिफेंस शादुलू के खिलाफ, इनका रिकॉर्ड ठीक रहा है, अच्छा नहीं है, नेक टू नेक फाइट होती है, लेकिन चार नंबर के खिलाड़ी और आठ नंबर के मोहम्मद रेजा शादुलू से बच के रहना पड़ेगा।
बिल्कुल
ओवरऑल अगर देखें तो चारों खिलाड़ी ही घुड़की तो दे रहे हैं यहां पर आदि भाई असलम इनामदार को
शादलू बाहर जाते जाते ओ, पकड़े गए, बहुत ही अंदर चले गए थे जो जिसकी जरूरत थी नहीं वहां पे।
पकड़े गए।
असलम पेस अच्छा दिखाया लेकिन ज़्यादा ही अंदर चले गए थे।
और सेकेंड हाफ़ में आदि भाई अभी तक पाँच पॉइंट, चार पॉइंट मिल चुके हैं ईरान को।
हम्म।
फ़र्स्ट हाफ़ में जैसा रिकॉर्ड रहा था वैसा सेकेंड हाफ़ में देखने को नहीं मिल रहा है। इंडियन टीम थोड़ा खामोश है अभी, सिर्फ़ <clears throat> दो पॉइंट ले जा पाई है अभी तक।
बेटर खेल रहे हैं। बिल्कुल। बेटर खेल रही है ईरान की टीम सेकंड हाफ़ में। स्ट्रैटेजी में चेंज किया उन्होंने, थोड़ा अटैक कर रहे हैं रेड में भी और थोड़ा डिफेंस में भी अटैक करने की कोशिश हो रही है, लेकिन शादलू अब सिर्फ़ मैट पे एज ए कैप्टन खेल रहे हैं, वो ज़्यादा कोशिश नहीं कर रहे हैं पॉइंट हासिल करने की, टैकल करने की।
और और आदि भाई आज एक और चीज देखने को मिल सकती है कि जो अशन कुमार है इंडियन टीम के कोच, वो हिदायत जरूर देंगे कि आज टाइम डिले करके खेलिए क्योंकि मैच इंपॉर्टेंट है, सामने वाली टीम को फाइनल के लिए आप भाप भी जाएँगे, लेकिन आज डिले करके खेलना जरूरी है।
हम्म। हम्म।
अग्रेसिव अप्रोच में आप इंजर्ड नहीं होना चाहेंगे। pawan Sherawat लगातार रेड करने आ रहे हैं, असलम इनामदार, pawan Sherawat, इन दो की जोड़ी लगातार रेड करने आ रही है। लेकिन मैं देखना चाहूँगा सचिन तंवर को मैट पर जल्द से जल्द। अर्जुन देसवाल की जगह मुझे लगता है कि सचिन तंवर को लाया जाएगा। और आज कहीं ना कहीं विशाल भारद्वाज की जगह बनती नहीं दिख रही है, क्योंकि कल से विशाल भारद्वाज लगातार एडवांस टैकल पे कर रहे थे और विफल हो रहे थे। सुजीत सुजीत के खिलाफ यहां पर अप्रोच थी,
नितिन रावल अच्छा खेल रहे हैं और बोलते ही पॉइंट गवा दिया नितिन रावल ने। आ, मतलब जो तीन मैचेस में अच्छा प्रदर्शन किया था नितिन रावल ने, बोलते ही उन्होंने टैक, एडवांस टैकल जिसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी और पॉइंट्स पे पॉइंट्स कमाए जा रही है ईरान की टीम सेकंड हाफ़ में।
क्लोज डाउन कर रही है। पहले जब सेकंड हाफ शुरू हुआ था उससे पहले नौ पॉइंट से भारतीय टीम लीड कर रही थी, अब छह पॉइंट का मार्जिन है, पट्टा नजर आ रहा है।
हम्म।
pawan Sherawat लगातार रेड करने आ रहे हैं और एक अटेम्प्ट यहां पर देखने को मिला कि देख रहे थे कि लॉबी में तो नहीं चले गए नंबर चार खिलाड़ी ईरानियन डिफेंडर,
आ, अभी भी मैं मैं चाहता हूँ कि थोड़े गेम में ज़्यादा इन्वॉल्व हो मोहम्मद रजा शादलू और नहीं इन्वॉल्व होंगे।
और एक किक लग गई यहां पर, मुंह पर किक लगी है एकदम।
बिल्कुल हा, हाथ पे शायद किक लगी लेकिन पॉइंट पॉइंट मिला नहीं मिला?
एक
मिला मिल, मिल गया ना वही तो।
नहीं एक्चुअली मिल गया, मिल गया है, एक पॉइंट मिल गया है। और शादलू को एक बार फिर से शिकार बनाया है, तीसरी बार शादलू को pawan Sherawat ने आउट किया है। पवन कैप्टन, जैसे आप बोलते हैं कि कैप्टन चले सीना तान, तो भाई कप्तान चले सीना तान।
कप्तान चला सीना तान और कप्तान ने सुपर टेन भी हासिल कर लिया होगा मेरे हिसाब से।
बिल्कुल। parvesh bhainswal लेफ्ट कॉर्नर पर, लेफ्ट कॉर्नर पर चले गए हैं।
हम्म।
सुरजीत अकेले राइट इन पर नजर आते हुए राइट कवर पर। और देखना होगा कि अब pawan Sherawat की क्या खेल की प्रदर्शिता रहती है, क्योंकि एक ऑलरेडी पॉइंट ले जा चुके हैं, दो यहां पर एम्प्टी रेड इंडियन टीम कर सकती है, लेकिन पांच का डिफेंस।
दूसरी रेड पे खेलने की कोशिश हो रही है भारतीय टीम के द्वारा।
बिल्कुल
दोनों एक्चुअली दोनों टीमें दूसरी रेड पे पॉइंट लाने की कोशिश कर रही है। अब जैसे ये pawan Sherawat ये रेड एम्प्टी करना चाहेंगे और अगले रेड पे आके पॉइंट लेना चाहेंगे क्योंकि वो होगी डू और डाई रेड।
डू और डायरेक्ट, बिल्कुल।
और इस रेड में कोशिश करेंगे ईरान के नंबर सात की इस रेड में पॉइंट लेके आए, क्या लेके आएँगे या फिर
सौरादीप सौरादीप भाई कह रहे हैं नबी बख्श का है, तो भाई नबी बख्श और कई सारे नामी गिरामी खिलाड़ी, फजल अत्राचली, आदि ओस्त्रो, नबी बख्श नहीं खेल रहे हैं एशियन गेम्स की आई गेस प्रिपरेशन, यही एक रीजन हो सकता है।
फजल इतराचली नहीं है इस टीम में।
और यंग स्क्वाड भेजा है, शादुलू एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जो काफी ज्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं,
आमिर हुसैन बस्तामी भी टीम में नहीं देखने को मिले हैं।
नहीं देखने को मिल रहे हैं।
पाँच का डिफेंस था, अंदर से खेली भारतीय टीम और अब है डू और डाई रेड, do die raid के लिए आया अर्जुन देशवाल। शायद मेरे हिसाब से ये मैच में उनकी आखिरी भी रेड हो सकती है, क्योंकि अगर इस रेड में पॉइंट नहीं लाया तो हो सकता है सब्स्टिट्यूशन नजदीक हो। सचिन जी।
और अभी तक खाता भी नहीं खोल पाए आदि भाई अर्जुन देसवाल, जिस तबके के खिलाड़ी हैं, पिछले pkl सीजन के हाईएस्ट रेडर रेड पॉइंट इन्होंने कलेक्ट किए थे पिंक पैंथर्स की तरफ से।
हम्म।
वही एक वजह रही थी कि पिंक पैंथर्स ने टाइटल भी अपने नाम किया था pkl सीजन 9 का।
एक्चुअली
और एक और खाली रेड, एक और एम्प्टी रेड इसके बाद होगी और यहां पर ग्रैब कर लिया गया।
क्योंकि बोनस लेके चले गए थे और बढ़िया और दो पॉइंट क्या लेके जा सकते, दो पॉइंट शायद मिल गया,
अरे यार यहां पर अगर एक पॉइंट मिला है आदि भाई, एक पॉइंट मिला है, परवेज भैंस दो पॉइंट मिले हैं, parvesh bhainswal भी चपेट में आ गए।
दो पॉइंट। हम्म।
यहां पर मुझे लगता है कि अगर थोड़ा सा कलेक्टिव एडवांस एडवांस होता तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफर कर सकते थे।
फर्स्ट हाफ में इंडिया का स्कोर
फर्स्ट हाफ में 18-9 था, भारतीय टीम 9 पॉइंट से लीड कर रही थी।
हम्म।
और बात करें अगर ओवरऑल मैच की तो pawan Sherawat इकलौते ऐसे रेडर रहे हैं जो लगातार पॉइंट्स ला रहे हैं।
फर्स्ट हाफ में भारत ने सिर्फ दो पॉइंट लिए, सेकंड हाफ में शुरुआत से दो पॉइंट लिए सिर्फ भारत ने, अब तीसरा मिल जाएगा बोनस के तौर पे।
तीन पॉइंट लिया आदि भाई, अठारह नौ था तो तीन पॉइंट लिए हैं, ग्यारह मिनट का समय शेष और क्लोज डाउन कर रही है भारतीय टीम जो ये चाहेगी नहीं।
अठारह नौ था, अब चौथा मिल जाएगा। और ये सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन होगा इंडिया के टीम की तरफ से, टाइम आउट लेके सब्स्टिट्यूशन होगा।
पांच point, टाइम आउट, टाइम आउट मांग रहे हैं और सब्स्टिट्यूशन भी मांग रहे हैं यहाँ पर।
विशाल भारद्वाज अंदर आ रहे हैं क्योंकि एक डिफेंडर चाहिए था, अर्जुन देशवाल बाहर जा रहे हैं क्योंकि तीन की डिफेंस अभी आएगी, सुपर टैकल का अपॉर्चुनिटी है तो एक, एक
मुझे लग रहा है सुरजीत इसमें कमाल दिखाना चाहिए, जिस तरह का एक्सपीरियंस लेकर आते हैं सुरजीत नरवाल। यहां पर देखने वाली बात होगी रेड कौन कर रहा है। सात नंबर के खिलाड़ी गहमा गहमी के बीच यहां पर रेड करते हुए सात नंबर के खिलाड़ी सुरजीत और निगाहें होंगी विशाल भारद्वाज पे, लेकिन pawan Sherawat भी टैकल कर सकते हैं, डिफेंस में एक पॉइंट निकाल सकते हैं।
जी। पवन सपोर्ट अच्छा करना चाहेंगे, अभी तो बच गए टो टच से, लेकिन देखना होगा क्योंकि सुपर टैकल की अपॉर्चुनिटी ऑन है।
मुझे लगता है सात नंबर के खिलाड़ी आदिब भाई pawan Sherawat को ही वो करेंगे और बच गए। यहाँ पर सुपर टैकल हो की उम्मीद थी, लेकिन सात नंबर के खिलाड़ी थोड़े से निराश हताश होते हुए pawan Sherawat पॉइंट ले जाना चाहेंगे और पवन के ऊपर काफी ज्यादा दारोमदार होने वाला है कि ऑल आउट यहां पर ईरान की टीम भारतीय टीम को ना दे दे।
कोशिश किया बिल्कुल।
आदि भाई pawan Sherawat टीम की तरफ से अभी तक शानदार रेड करी है, सुपर टेन लगा चुके हैं।
हम्म। ऑल आउट, ऑल आउट से बचाने की आ, कमान pawan Sherawat के कंधों पे अभी। pawan Sherawat अभी वापस जाएंगे क्योंकि पिछले रेड में बोनस मिल चुका था उनको, तो अभी खाली हाथ जाएंगे और डिफेंस में कोशिश करेंगे सुपर टैकल करके वो जो चार पॉइंट अभी तक लिया है उसको छह पॉइंट बनाने की।
और कहीं ना कहीं शादुलू ने सात नंबर के खिलाड़ी को हिदायत भी यही दी है आदि भाई कि pawan Sherawat के ऊपर क्लोज डाउन करिए, pawan Sherawat को बाहर निकालना काफी जरूरी है क्योंकि इसके बाद सिर्फ डिफेंस रह जाएगी, तब कहीं ना कहीं चेंज में और ये करने की जरूरत नहीं थी यार, जरूरत नहीं थी आदि भाई।
और सुरजीत की गलती, भारतीय टीम बिल्कुल जरूरत नहीं थी सुरजीत की, और एडवांस टैकल करने की कोशिश, खामियाजा भारत को भुगतना पड़ रहा है। सिर्फ दो प्लेयर मैट पे बचे हैं, ऑल आउट के करीब भारत, और अगर ऑल आउट होती है तो ऑलरेडी ऊपर जा चली जाएगी ईरान की टीम भारत के पॉइंट से। को वापस आएंगे क्या? और टच लेके आ गए
एक पॉइंट ले लिया है शादुलू को चौथी दफा pawan Sherawat आउट करते हुए। Captain is leading from the front and the other opponent captain Shadulu is back in the bench. चौथी दफा pawan Sherawat ने आउट कर दिया है सात नंबर के खिलाड़ी एक बार फिर से। और अंदर कौन आए? असलम इनामदार आए हैं, लेकिन pawan Sherawat आदि भाई राइट कॉर्नर की जिम्मेदारी संभालते हुए कई बार कर चुके हैं, लेकिन विशाल भारद्वाज कैसे खेलते हैं।
राइट कॉर्नर, बचना होगा, ज्यादा कोशिश नहीं करनी होगी, उनको गलती कराने पे मजबूर करें आप, आप गलती ना करें। बहुत बढ़िया, अभी वापस आ जाएंगे ईरान के प्लेयर। उन
और पिछली बार भी आदि भाई जो अली रेजा सात नंबर खिलाड़ी हैं उन्होंने इतना आगे जाके रेड की उम्मीद नहीं करी थी, सुरजीत ने पॉइंट गिफ्ट कर दिया एडवांस टैकल करते हुए। पवन यहां पर एक और रेड करते हुए लगातार रेड पर आ रहे हैं। असलम इनामदार को अभी नहीं भेजा है क्योंकि मुझे लगता है पवन एक और यहां पर, अ, पॉइंट अपने नाम कर लिया है बोनस के तौर पर।
बोनस के तौर पे एक एक पॉइंट लेके आने की कोशिश हो रही है। pawan Sherawat वन मैन आर्मी की तरह खेल रहे हैं आज तो, अकेले ही।
बड़े मैच के खिलाड़ी आदि भाई ये आज साफ देखने को मिल रहा है pawan Sherawat से। Pawan is captain and captain is leading from the front. एक और यहां पर टाइम आउट इरानियन टीम ने ले लिया है।
टाइम आउट,
और क्या हिदायत देंगे, कप्तान भी आ गए हैं, वैसे तो बेंच पे बैठे हैं लेकिन हिदायत सुनने और देने भी आ गए हैं।
हम्म, जल्द
शादुलू एक्सपीरियंस लेकर आते हैं और इंडियन खिलाड़ियों को शादुलू से अच्छा आई गेस कोई जानता नहीं आदि भाई इस वक्त की अगर ईरान की टीम की बात की जाए तो।
नहीं, बिल्कुल नहीं। ईरान की टीम की बात करें, ईरान की टीम अभी चाहेगी कि जल्दी से उनको ऑल आउट किया जाए, तो ऑल आउट करने की अपॉर्चुनिटी होगी जल्दी, इसीलिए कोशिश अशन कुमार फटकार भी लगाते हुए टीम को कि थोड़ा सा आप होल्ड कर लें, और पवन को बोला है कि जाके आप अपना बोनस लेके आए, ऐसे ही कुछ कह रहे होंगे।
फटाफट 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 यहां पर। और एक और शानदार खुशखबरी भरी बात यह है कि नाइन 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 नौ लाख निन्यानबे हजार हो गए हैं। एक मिलियन से बस हम लोग सौ फॉलोअर्स दूर है, हजार फॉलोअर्स दूर है।
हजार।
तो चाहेंगे आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, थोड़ा सा प्यार और बस है और फटाफट वन मिलियन सब्सक्राइबर्स कर दें। इतना प्यार आप लोगों ने दिया। और एक पॉइंट यहां पर क्लेम कर रहे हैं आदि भाई और pawan Sherawat के खिलाफ कर रहे हैं, क्या पॉइंट जाएगा?
पवन ने डिनाई कर दिया है, सात नंबर की जर्सी तो हर बार पॉइंट क्लेम करते हो, दे दिया गया है।
पॉइंट दे दिया गया है।
pawan Sherawat शॉक्ड है कि उनको कैसे आउट दे दिया गया, लेकिन अब अंपायर का डिसीजन इज लास्ट डिसीजन, तो उनको बाहर जाना पड़ेगा।
आ, लेकिन बहुत ही
मुझे लगता है यहाँ कर यहाँ पर टेक्निकल जो हिंड्रेंस है उसकी काफी कमी दिख रही है। टेक्निकलिटी अगर कैमरा एंगल्स यूज होते तो कहीं ना कहीं ये पॉइंट बच सकता था असलम इनामदार के नाम एक बोनस।
असल लेकिन असलम को बोनस बोनस दे दिया गया है, लेकिन असलम के ऊपर ज़िम्मेदारी थी कि एक रेड पॉइंट लेके आए जिसके चलते एक रिवाइवल हो। अब सिर्फ़ दो बंदे बचेंगे इंडियन मैट पे।
लेकिन आदि भाई विशाल भारद्वाज और असलम इनामदार भी अच्छा डिफेंड करते हैं, तो कहीं ना कहीं अप्रोच ये होगी कि ऑल आउट से बचें। दो के डिफेंस में अगर खिलाड़ी जाता है तो सुपर टैकल की उम्मीद है, चांसेस हैं, 50-50 चांसेस हैं।
सुपर टैकल की अपॉर्चुनिटी इंडिया ऑल आउट भी हो सकती है इस रेड में। क्या होगा देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। मैच के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रेड है विशाल भारद्वाज।
यही गलती बार बार दोहराते जा रहे हैं विशाल भारद्वाज। एक्सपीरियंस लेकर आते हैं, 2018 की टीम का भी हिस्सा थे, लेकिन इसके बावजूद एक बार फिर से कमान यहां पर जिम्मेदारी असलम इनामदार पर। क्या ऑल आउट बचा पाएंगे भारतीय टीम का कि नहीं? अगर पॉइंट होता है तो भारतीय टीम एक पॉइंट के मार्जिन, दो पॉइंट के मार्जिन से लीड करेगी। अभी छह के मार्जिन से आगे है और एक पॉइंट मिल गया है,
असलम इनामदार बोनस ले चुके हैं ऑलरेडी, देखना होगा बचा पाएंगे कि नहीं भारतीय टीम को ऑल आउट से।
ऑलरेडी बोनस ले चुके हैं, लेकिन पॉइंट
एक पॉइंट लेके आना ज़रूरी है उनके लिए, वरना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा भारतीय टीम के लिए। और क्या एक पॉइंट
दो पॉइंट, दो पॉइंट क्लेम कर रहे हैं आदि भाई यहां पर। एक मोहम्मद रेजा शाह और बाहर कर दिए गए हैं, आउट दे दिया गया है, ऑल आउट दे दिया गया है आदि भाई।
बाहर बोनस दिया गया और इंडिया को ऑल आउट दे दिया गया, तो बोनस पॉइंट आया असलम इनामदार, लेकिन भारत हो गई ऑल आउट। मैच के पर्सपेक्टिव में ये बहुत ही बड़ा रेड था, लेकिन असलम बचा नहीं पाए। मैच अब हो चुका है कांटे की टक्कर वाला। 22-26, ईरान 22 पॉइंट्स पे पहुंच गई है। भारतीय टीम फर्स्ट हाफ के सेकेंड हाफ में सिर्फ 8 पॉइंट हासिल कर पाई है। ईरान की टीम ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया है।
और ये इस, इस प्रदर्शन की उम्मीद कर रहे थे। एक सब्स्टिट्यूशन हो गया है यहाँ पर, अर्जुन देसवाल को यहाँ पर बाहर करा गया है, अंदर लाया गया है, अंदर लाया गया है।
नहीं, अंदर लाया गया विशाल भारद्वाज के वापस, लेकिन मेरे हिसाब से सचिन को आ जाना चाहिए था इस मोमेंट पे।
सचिन तंवर को आना चाहिए था आदि भाई। कल भी 9 पॉइंट सचिन तंवर ने अपने नाम करे थे, 6 पॉइंट यहां पर अर्जुन देसवाल लेके गए थे।
और सेकंड सेकंड हाफ में आके वो पहले मैच में आठ पॉइंट हासिल किया, दूसरे मैच में छह पॉइंट, तीसरे मैच में नौ पॉइंट, तो उनका बनता था इस टीम में आना।
और लंबाई कहीं ना कहीं फेवर करती है सचिन तंवर को भी। एक agility एबिलिटी जो इस खिलाड़ी में है, लंबाई है और टो टच बहुत शानदार करते हैं। शादलू को ऑलरेडी परेशानी हुई है इस मैच में।
और एक बार दर्शकों से फिर से अनुरोध है कि हम वन मिलियन के बहुत ही करीब हैं, मैच पे वापस आते हैं। गलती कर ऑलमोस्ट कर दिया था नितिन रावल ने, लेकिन बच गए वहां, बाल बाल बचे वहां नितिन। और बहुत ही
4 पॉइंट का मार्जिन है, मार्जिन जो है वो पट सकता है आदि भाई। पांच, साढ़े पांच मिनट, छह मिनट अभी बचे हुए हैं।
पांच मिनट हम्म
pawan Sherawat के ऊपर काफी ज्यादा जिम्मेदारी। पवन एज अ कैप्टन अभी तक का खेल शानदार रहा है, रोटेशन भी काफी शानदार रहा है, लीड अच्छा किया और एक पॉइंट यहां पर गिफ्ट कर दिया 3 नंबर खिलाड़ी ने।
और एक पॉइंट लेके निकल चुके हैं Pawan Sherawat, man of the match होने चाहिए आज की, अगर भारतीय टीम जीतती है।
मैन ऑफ एन आवर और आयरन मैन की भूमिका में है भारतीय टीम की तरफ से, क्योंकि सबसे ज्यादा रेड पॉइंट आप कह लें तो पवन ने अपने नाम किए हैं। काउंट करके अभी बता दूंगा, लिख लिया है मैंने ऑलरेडी। सात नंबर के खिलाड़ी बार बार रेड पर आ रहे हैं और नितिन यहाँ पर, नितिन रावल गलती नहीं करना चाहेंगे आदि भाई। एक बोनस की कोशिश थी, बोनस दे दिया गया है आदि भाई, बोनस दे दिया गया है और मुझे लगता है ऑन द लाइन थे, बोनस लाइन पर पैर था लेकिन दे दिया गया है। यही है, कैमरा एंगल्स नहीं होते हैं तो आप चेक नहीं कर सकते हो, रिवर्स नहीं कर सकते हो, डिसीजन रिव्यू नहीं लिया जा सकता है। और Asian Kabaddi Championship जैसे बड़े मैच में रिव्यू की कमी खल रही है। pawan Sherawat एक और बोनस ले लिया गया है।
आज बहुत बड़ा स्टेक था आज, कहा जा, आज मतलब कबड्डी की सबसे बड़ी राइवलरी थी और वहां पे एस बिल्कुल तो मतलब इसमें इतना कांटे का टक्कर जैसा उम्मीद किया था वैसे ही गेम चल रहा है।
चल रही है, अभी है, अभी चल रही है।
चार मिनट का टाइम बचा है क्लॉक पे,
और बोनस भी आदि भाई दे दिया गया, अब बोनस दे दिया गया है।
बोनस मिल गया और पॉइंट का क्लेम किया गया, देखना होगा किस पे, देख नहीं पाए हम किस पे क्लेम किया गया और शायद दे दिया गया है वो पॉइंट।
लगातार pawan Sherawat पॉइंट ला रहे हैं और एक पॉइंट क्लेम कर रहे हैं,
और बिल्कुल नितेश,
दे दिया गया है। नितेश बाहर गए आदि भाई, नितेश बाहर गए। pawan Sherawat लगातार पवन अटेम्प्ट कर रहे हैं, पवन पॉइंट ला रहे हैं, लेकिन जिम्मेदारी अर्जुन देसवाल कब संभालेंगे, जिनको अभी भी खाता खोलना बचा हुआ है। मैच ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, चार मिनट का समय शेष है और अर्जुन देसवाल के नाम अभी तक एक भी पॉइंट नहीं है। रेड भी करी है, ऐसी बात नहीं आदि भाई, रेड नहीं करी है।
ओ चंगो इस बार फाइनली शादलू ने आउट किया pawan Sherawat को।
और शानदार होल्ड, शानदार लेग होल्ड,
इतना गेम में जो डिमांड कर रहे थे हम कि शादलू गेम में दिखाई नहीं दे रहे हैं।
एक एक लेकिन बोनस पॉइंट लेकर गए आदि भाई, तो एक राहत भरी सांस ये होगी भारतीय टीम को कि पांच का डिफेंस हो गया है, लेकिन दिक्कत भी है क्योंकि पवन सहरावत है।
हम्म शादलू को मिलेगा कार्ड, शादलू को कार्ड मिलना चाहिए यहाँ पे क्योंकि ऑलरेडी बहस हो रही है और लाइंसमैन भी आ चुके हैं या थर्ड रेफरी कहे तो।
मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से आदि भाई यही है कि बोनस नहीं देना चाहिए था, बोनस दे दिया गया है।
हाँ उसी उसी बात की है। लेकिन यहाँ pawan Sherawat मैट पे वापस आ गए हैं।
और पवन बाहर से वापस आए आदि भाई, बेंच से बैठे हुए थे और वहां से उठ के वापस आ गए।
पवन को भू, भूलना नहीं होगा, पवन ऑलरेडी ग्रीन कार्ड पे है और ऐसे मोमेंट में नहीं चाहेंगे कि उनको येलो कार्ड मिले, कोई भी भारतीय फैन नहीं चाहेगा।
और, और पुख्ता हो गया है कि एक बोनस पॉइंट जो दिया गया था भारतीय टीम को पहले भी, वो और प्रगाढ़ कर दिया गया है। जो क्लेम यहां पर कर रही थी कि बोनस नहीं है ईरानियन टीम, वो मना कर दिया गया, खारिज कर दिया गया उसे।
हम्म और सब्स्टिट्यूशन हुआ, नंबर एक बाहर, नंबर नौ आ चुके हैं। ये शायद रेडर होंगे जिनको सब्स्टिट्यूट करके लाया गया है, एक अटैकिंग ऑप्शन लाया गया है मोइन के रूप में। और देखना होगा नंबर सात जो कब से रेड कर रहे हैं, इकलौते रेडर जो चल रहे हैं ईरान की तरफ से, उन्होंने ही कमबैक कराया वापस रेड पे। क्या फिर से पॉइंट लेके जाएंगे?
और मेरे आदि भाई, मेरा प्रश्न अभी भी यही है कि सचिन तंवर को क्यों नहीं लाया जा रहा है?
हम्म
सचिन तंवर एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो अपनी लंबाई, अपने टो टच से सामने वाली टीम को हैरान कर सकते हैं, मल्टी पॉइंट भी ला सकते हैं। चार पॉइंट का मार्जिन है और ये मार्जिन कभी भी पड़ सकता है। ईरानियन टीम शानदार खेलती है <clears throat> भारत के खिलाफ। साढ़े तीन मिनट शेष हैं अभी भी मैच खत्म होने में और असलम इनामदार रेड पर जाते हुए चार नंबर के खिलाड़ी उनके बैक को देख रहे हैं लगातार और बैक होल्ड कर सकते हैं, एबिलिटी है।
शानदार खिलाड़ी हैं ऑलरेडी ईरान की टीम में असलम इनामदार।
दोस्तों कांटे का टक्कर चल रहा है और कांटे के पोजीशन पे khelnow TV भी है, एक मिलियन सब्सक्राइबर से मात्र 600 सब्सक्राइबर दूर और जैसे ही हमें लगता है मैच खत्म होते होते तक हमारे एक मिलियन भी हो जाएंगे, इंडिया भी जीत जाएगी होपफुली। कोई रिस्क ना ले इस मोमेंट पे, क्योंकि रेडर बहुत ही इस पेस दिखा रहे हैं, जिस वजह से वो अभी मैट पे लाए गए थे, पेस दिखा रहे, बट अंदर नहीं परवेश क्यों गलती कर दी आखिरी मोमेंट पे, वापस जाने वाले थे बारह नंबर की जर्सी में रेडर, लेकिन परवेश से एक और गलती यहां पे जो कि इंडिया इस मौके पे नहीं करनी चाहिए।
और चेन तोड़कर आदि भाई जब रन पर है ऑलरेडी खिलाड़ी तो चेन तोड़कर तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अगर कॉम्बिनेशन टैकल करें तब भी सक्सेस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। आप चेन तोड़कर राइट इन से नहीं जा सकते चेन तोड़कर। अगर हम बात करें parvesh bhainswal एक अलग एक्सपीरियंस लेकर आते हैं, काफी लंबे समय से भारतीय टीम का हिस्सा है ऑलरेडी। यहाँ पर बात करें तीन नंबर असलम इनामदार रेड पर जाते हुए और टाइम टाइम लेते हुए अपना टाइम आराम से लेंगे।
असलम इनामदार प्लीज रिस्क ना ले, वापस चले जाए।
तीन पॉइंट है भारतीय टीम को एटलीस्ट बोनस के लिए ट्राई करना पड़ेगा और पवन को मैट पर लाना होगा जल्द से जल्दी। Time out Indian coach Ashan Kumar ji ने ले लिया है और संजीव बालियान
कांटे की टक्कर दोस्तों, और संजीव बालियान भी आ चुके हैं मैट पे।
और ई ई एडिचेरी एडिचेरी जी हैं। और इसके अलावा अगर बात करें संजीव बालियान टीम के साथ गए हैं और उनका योगदान भी बेंच के बाहर से काफी ज्यादा अलग होना चाहिए, क्योंकि pkl सीजन पिछले साल जीते हैं। इसके अलावा पटना पायरेट्स को भी आदि भाई कई सारे टूर्नामेंट्स जिताए हैं pkl के। अशन कुमार जी हैं और, और ई एडिचेरी जी हैं। ऑलरेडी बात करें तो नहीं नहीं जिताए, पिछले पिछली बार तो जिताए थे।
राम मेहर सिंह, अब भूल गलती हो जाती है इंसान से।
नहीं नहीं, संजीव बालियान ने पिछला सीजन ही तो जिताया pkl Jaipur pink panthers को।
हाँ, Jaipur pink panther और सात नंबर की जर्सी में मैच में वापस आते हैं, यही पॉइंट दिला सकते हैं ईरान को इस वक्त पे।
और डिफेंस आगे आगे नहीं जा रहा है आदि भाई, देख रहे हैं डिफेंस
स्कॉर्पियन की कोशिश कर रहे थे, नहीं जानी चाहिए इस मोमेंट पे, एकदम पीछे रहे, उनको अंदर आने दे, उनको गलती करने दे, आपको गलती करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे बहुत बढ़िया होल्ड किया भारतीय टीम ने अपने आप को, बोला गया है उनको, parvesh bhainswal सम, समझा रहे हैं।
तीन पॉइंट डेढ़ मिनट किस तरफ जा रहा है। मेरे ख्याल से एक या दो पॉइंट का जो तीन पॉइंट का मार्जिन है, एक पॉइंट से या दो पॉइंट से इंडियन टीम जीतेगी।
हाँ दोस्तों, आप कमेंट में बताएं कौन जीत रहा है ये मैच।
और डू और डाई रेड है आदि भाई, डू और डाई रेड है, डेढ़ मिनट का समय बचा और कर लिए गए।
ओ निकल पाए नहीं, टैकल हो चुके हैं एंकल होल्ड के साथ।
नौ नंबर खिलाड़ी अभी आए हैं अंदर और
बोनस, क्या बोनस मिलेगा ये देखना इंपॉर्टेंट होगा। बोनस भी नहीं दिया गया,
नहीं दिया गया। दो पॉइंट की यहां पर भारतीय टीम की लीड है और एक मिनट का समय बचा हुआ है। आदि भाई लगातार जो कश्मकश चल रही है, जो माहौल बना हुआ है, वो भारतीय टीम के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं जा रहा है, क्योंकि पॉइंट भारतीय टीम काफी स्ट्रगल कर रही है pawan Sherawat के जाते ही मैट पर।
ये जल्दी जल्दी नहीं जा रहा है। और आप देखें तो मैट पे कोई रेडर भी नहीं है, भारतीय टीम की तरफ से कोई रेडर नहीं, यहाँ पे किसी तरीके से पॉइंट नहीं देना होगा, यहाँ पे किसी भी तरीके से
सुपर टैकल, और मैं तो कह रहा हूं अटेम्प्ट करना पड़ेगा सुपर टैकल के लिए, क्योंकि दो पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ना करे, ना करे, बिल्कुल ना करे। और ये हुआ गलती, इसी की बात कर रहे थे हम कि गलती करने दे सात नंबर की जर्सी वाले प्लेयर को, आप गलती ना करें।
और मिल गए सुपर टैकल।
वो उन्होंने गलती की, वो डायरेक्ट नितेश पे गए, पकड़े गए। तैंतीस सेकंड का टाइम, तीस सेकंड का टाइम, ये आखिरी रेड भारत इस रेड में जीत सकती है, ये आखिरी रेड होगी गेम की।
नितेश के नाम रहा सुपर टैकल और बॉक लाइन पर करें हैं सारे खिलाड़ी और इनको चांस नहीं देंगे बिल्कुल भी। मैं तो कहूंगा कि अगर ईरानियन खिलाड़ी के पास दिमाग तो देखिए है, ऑलरेडी है, लेकिन चाहेंगे कि टाइम ना कमाए।
अर्जुन देशवाल आप कोशिश ना करें, बस last moment baulk line cross कर लेना आप, या एक पॉइंट दे के भी आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। और यहां पे भारतीय टीम अब तो बिल्कुल जीत जाएगी। पांच सेकंड क्लॉक पे, चार सेकंड, तीन सेकंड, दो सेकंड, एक सेकंड, और
दो पॉइंट मिल गए हैं। अर्जुन देसवाल ने भी आज का दिन का खाता खोलिया और बहुत इंपॉर्टेंट रेड में खाता खोला है।
लास्ट रेड दे दिया गया है। और सामने से आके पवन जो कप्तान चला सीना तान, एक पॉइंट दे दिया और भारत जीत चुकी है ये मैच। ये कबड्डी का महामुकाबला जो था, भारतीय टीम जीत चुकी है। सेकेंड हाफ के हो गए टाइम खत्म, अभी भी रेड अलाउ किया जा रहा है? बिल्कुल नहीं, भारतीय टीम जीत गई, फुल टाइम विसिल आ गया। तैंतीस अट्ठाईस से भारत ने ईरान को हरा दिया है और कबड्डी के जो परचम है वापस से कबड्डी पे लहरा रहे हैं, बता रहे हैं कि ईरान आप अभी भी सेकंड नंबर पे हो, अभी भी भारतीय टीम टॉप पे है।
और जब कप्तान चला सीना तान तो ईरान हो गई हैरान। 16 पॉइंट,
और इसी के साथ वन मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट होते हुए हम khelnow TV के, जैसा कि हमने बोला था मैच खत्म होते ही हमारे वन मिलियन भी हो जाएंगे। तो एक जो वन एम का आंकड़ा,
वन एम का जादुई आंकड़ा हमने छू लिया है। काफी खुशी के लम्हे यहाँ पर सभी के चेहरों पर। जितने प्यार आप लोगों ने हमें दिया है अभी तक इतनी लंबी जर्नी में आप हमारे साथ रहे हैं, उसके लिए पहली चीज तो बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा।
बिल्कुल
वन मिलियन सब्सक्राइबर आदि भाई हुए हैं कब? जब इंडिया के नाम रही है जीत। ईरान के खिलाफ एक शानदार मुकाबले में जीत हासिल कर ली है भारतीय टीम ने और यहां पर कमेंट का सिलसिला शुरू हो गया है।
thank you, thank you भाई, thank you.
कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलना ना भूलिएगा। Thank you so much.
आप सभी के चलते एक मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुंच गया और khelnow TV और भारतीय टीम भी जीत चुकी है। कल है फाइनल और फाइनल में वापस से उम्मीदें यही है कि इंडिया पक्का हो चुका है अब तो।
उम्मीद है नहीं, पक्का है आदि भाई, पक्का है कि ईरान और इंडिया के बीच फाइनल मुकाबला खेला जाएगा दोपहर दो बजे से।
ईरान
एक मिलियन सब्सक्राइबर्स की खुशी है, लेकिन बता दूं कप्तान pawan Sherawat के नाम तैंतीस में से सोलह पॉइंट रहे हैं।
सोलह पॉइंट pawan Sherawat के नाम।
सोलह पॉइंट
pawan Sherawat के फैंस एक बार लाइक कर दे, स्ट्रीम को शेयर कर दे और pawan Sherawat ओपी कर दे चैट में।
ओपी कर दे बिल्कुल। और आज पवन का आदि भाई दिन भी था।
थैंक यू सबको, थैंक यू जितने लोग कॉन्ग्रेचुलेशंस लिख रहे सब khelnow पूरी टीम की तरफ से आप सभी को थैंक यू करना चाहते हैं हम लोग। आ, आपने इस जर्नी पे साथ दिया और एक बार टीम सबकी पॉइंट्स बता देता हूं मैं। pawan Sherawat ने लिए 16 पॉइंट, अर्जुन देशवाल ने इंपॉर्टेंट
अर्जुन देसवाल लास्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल रेड थी, आखिरी रेड, वहां पर टाइम भी वेस्ट करना था आदि भाई और बॉक लाइन पार करनी थी।
हम्म बॉकलाइन
ईरानियन डिफेंस से भी गलती हुई, लेकिन तारीफ करनी पड़ेगी, जितना टाइम लेना चाहिए था यहां पर अर्जुन देसवाल को, उन्होंने अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया और भारतीय टीम को दो इंपॉर्टेंट पॉइंट अपनी आखिरी रेड में खाता खोला, अच्छे समय पे खोला, लेकिन सेकंड जो बेस्ट रेडर थे वो असलम इनामदार थे, भूलना नहीं होगा।
हम्म असलम इनामदार
आज उनका चौथा इंटरनेशनल मैच, दो ऑलरेडी सुपर टेन लगा चुके हैं और आज जितने भी पॉइंट आदि भाई कितने पॉइंट लिए इन्होंने?
छह पॉइंट लिए आज असलम इनामदार ने भी, लेकिन man of the hour, man of come at the hour, come at the man जो एक कहते हैं प्रोवर्ब है, वो आज नाम जाएगा pawan Sherawat के।
pawan सहरावत।
pawan Sherawat ने ऐसे मोमेंट पे आके जो सबसे इंपॉर्टेंट मैच था लीग स्टेजेस का, उसमें परफॉर्म किया, 16 पॉइंट लिए।
इनफैक्ट यहां पर भरत भाई बोल रहे हैं नितेश ओपी टैकल, बिल्कुल वो लास्ट जो सुपर टैकल आदि भाई हुआ है, नितेश ने अपने नाम दो पॉइंट करे और एक शानदार टैकल, सोलो टैकल कहा था, लेकिन कॉम्बिनेशन टैकल मैं कहूंगा, क्योंकि सोलो तो उन्होंने ग्रैब कर लिया था और वहां से चंगुल से छूटते नहीं, लेकिन पूरी टीम का, दोनों खिलाड़ियों का शानदार योगदान रहा।
हम्म
दो पॉइंट इंपॉर्टेंट।
रन
और 30 जून को फाइनल है क्या? बिल्कुल पूजा जी, 30 जून मतलब कल, कल दोपहर में दो बजे आदि भाई आसपास India vs Iran ही खेलेगी, क्योंकि इसके अलावा जो सेकंड थर्ड नंबर की टीम है वो जापान है।
हम्म जापान है और जापान ऊपर नहीं आ पाएगी। और रंजीत भाई पूछ रहे भैया आप कौन-कौन से गेम की commentary करते हो और कब कब करते हो? अ, भाई Indian football, badminton, kabaddi, badminton भी करेंगे अभी, इंडियन फुटबॉल की होती है। आप अगर इंडियन फुटबॉल को भी ऐसे ही सपोर्ट करना चाहते हो तो उसकी भी watch along, उसकी भी commentary होती है भाई, तो उस
और अभी एशियन गेम्स आदि भाई होंगे तो हम उसके भी इंडियन मैचेस की लेकर आएंगे आप सभी के लिए, क्योंकि इतना प्यार आप लोगों ने दिया है तो अब यहां से हम भी रिटर्न बैक जरूर करेंगे।
एशियन गेम्स भी कर सकते।
ढेर सारी commentary आप सभी के लिए लेकर आने वाले हैं लाइव में। और इसके अलावा अगर बात करें, सभी जितने भी लोग हमें कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। और आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन इसलिए क्योंकि जितना हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, आप सभी का प्यार हमारे ऊपर आ रहा है, तो thank you so much. Final कितने बजे है? दो बजे है,
दो बजे से फाइनल है। कल भी इंडिया का एक और मैच है, वो सुबह साढ़े सात बजे है, तो शायद हम उसके लिए लाइव नहीं आ पाए, लेकिन फाइनल के लिए हम आपसे जुड़ेंगे, जरूर जुड़ेंगे।
सुबह साढ़े सात बजे
फाइनल होगा वापस से इंडिया ईरान। आज जो ट्रेलर था उसकी बड़ी पिक्चर कल रिलीज होने वाली है। कल देखना है कि कौन मारेगा ये Asian Kabaddi Championship 2023 में बाजी। सात बार की चैंपियन भारत क्या आठवीं बार टाइटल अपने नाम करेगी या दो बार की चैंपियन ईरान तीसरी बार अपने टाइटल नाम करेगी?
कर पाएगी।
बहुत ही इंपॉर्टेंट कल का मैच होने वाला है।
और विपुल भाई कह रहे हैं लास्ट मोमेंट पर नितेश का शानदार टैकल, सुपर टैकल और सुपर डुपर टैकल कहूंगा, क्योंकि एक ऐसे क्रंच सिचुएशन में आदि भाई मैच फंसा हुआ था, दो पॉइंट का मार्जिन था और नितेश ने वहां पर आकर सुपर टैकल, सोलो टैकल और फिर बाद में टीम ने कंबाइन किया।
हम्म
दो इंपॉर्टेंट पॉइंट। बिल्कुल यहां पर जितने भी लोग thank you so much, congratulations कर रहे हैं, पार्टी करेंगे साथ में करेंगे यार, कल करेंगे इंडियन टीम जैसे जीतेगी तब।
पार्टी करो, कर लेंगे भाई, करेंगे साथ। इंडिया टीम के जीतते ही पार्टी करते हैं हम सब।
इंडियन टीम को जिताना है पहले तो ये हो।
धर्मपाल भाई कह रहे हैं कल किसका मैच है, तो धर्मपाल जी सबसे पहले तो कल सुबह साढ़े सात बजे इंडिया का आखिरी लीग मुकाबला है हांगकांग के खिलाफ, जो काफी खस्ता हाल चल रही है। और इसके बाद फाइनल मुकाबला भी कल ही दोपहर में दो बजे से खेला जाएगा, तो हम आपके साथ जुड़ जाएंगे मैच के पहले। और ढेर सारा प्यार आप लोगों ने दिया है, वन मिलियन सब्सक्राइबर्स कर दिए हैं हमारे, तो उसके लिए ढेरों थैंक यू सो मच. और आगे बढ़ेंगे तो लास्ट में स्लो करके इंडिया ने अच्छा किया, बिल्कुल वीवीएस ठाकुर जी कह रहे हैं स्लो करके अच्छा किया, और हम भी एक्चुअली ये बात कर रहे थे।
हम्म।
आशीष नेगी के समर्थक जी congratulations on one million, thank you so much sir.
Thank you भाई, thank you.
यहाँ पर कल साढ़े दस से मैच है, नहीं नहीं शशांक जी कल साढ़े दस बजे मैच नहीं है, इंडिया वर्सेस हांगकांग का दिन का पहला मैच है जो कि साढ़े सात बजे शुरू होगा। आठ बजे मान के चल लीजिए क्योंकि टाइमिंग्स ऊपर नीचे हो जाती है क्योंकि मैच एक ही है।
हम्म
लेकिन फाइनल मुकाबला इंडिया ईरान के बीच दोपहर में दो बजे से कल ही खेला जाएगा, तो हम आपके साथ जुड़ जाएंगे, लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे, मैच भी दिखाएंगे, लुत्फ उठाएंगे फाइनल में आपके साथ।
रोहित भाई कह रहे, उसके बाद एक और कोई भाई थे वो पूछ रहे हैं कि इंडियन फुटबॉल का कब मैच है।
कब है मैच?
दोस्तों इंडियन फुटबॉल का सैटरडे को मैच है इंडिया लेबनान। अगर आप इतने प्यार करते हो कबड्डी से भी तो इंडियन फुटबॉल को भी थोड़ा सपोर्ट कर दो गाइस, क्योंकि वो भी भारत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सैटरडे को मैच है, उसके लिए भी हम साढ़े सात बजे सात बजे से जुड़ जाएंगे। इंडिया लेबनान का मैच है, सेमीफाइनल है, तो उसके लिए भी आप जुड़ सकते हो। और जैसा कि आप बोल रहे हो कि मतलब इंडियन फुटबॉल कुछ लोग पूछ रहे थे कमेंट में, तो बता दिया मैंने,
पंकज भाई पूछ रहे हैं रिप्ले नहीं होता है, तो पंकज भाई हमारे आप खेल कबड्डी के यूट्यूब चैनल पर जाएंगे जहां आप ऑलरेडी मौजूद हैं, वहां पर आप वापस से रिवाइंड करके मैच देख सकते हैं, commentary का लुत्फ उठा सकते हैं, बैक कर सकते हैं उसे।
पीछे कर सकते हैं उस, बिल्कुल।
लाइव में जाकर आप कई सारे ऑप्शंस आएंगे तो उसमें लाइव में जाइएगा और रिसेंट इंडिया वर्सेस ईरान की आप commentary और मैच का लुत्फ उठा सकते हैं। तैंतीस अट्ठाईस से ईरान को शिकस्त दे दी है भारतीय टीम ने, पूरी टीम शानदार खेली। पारस भाई भी यही बोल रहे हैं। हाईएस्ट रेट पॉइंट किसका था, तो स्टडी मटेरियल भाई हाईएस्ट रेट पॉइंट तैंतीस में से सोलह पॉइंट pawan Sherawat ने, कैप्टन ने अपने नाम करे हैं। इसके अलावा बात करें असलम इनामदार छह पॉइंट अपने नाम करे, छह रेड पॉइंट। नितेश पांच पॉइंट से एक पॉइंट पीछे रह गए, चार पॉइंट अपने नाम करके ले गए, लेकिन एक कर्टसी टैकल लास्ट में सोलो टैकल करा और वो बहुत क्रूशियल इंपॉर्टेंट टैकल था भारतीय टीम की जीत में, एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल नितेश का, चार टैकल पॉइंट अपने नाम करे।
हम्म
इसके अलावा एक सुनहरा शानदार ब्लॉक किया था सुरजीत ने, जो कि एक मूवमेंट बन गया था वहां पर, क्योंकि इतने सालों से देख रहे हैं सुरजीत उस चीज के लिए जाने जाते हैं, ब्लॉक एक चट्टान एक दीवार की तरह खड़े होते हैं, तो सुरजीत का शानदार।
हम्म लेकिन लास्ट मोमेंट, लास्ट मोमेंट जो गूजबम्प्स वाले मोमेंट थे, ये मैच बहुत टाइम तक फैंस को याद रहेगा। इसके स्टोरीज कहे जाएंगे कि लास्ट मोमेंट क्रंच सिचुएशन में इंडिया ने जो मतलब बाजी मारी है, वो सुपर टैकल वहां पे जो नितेश ने किया है वो इंपॉर्टेंट, क्योंकि इंडियन डिफेंस उससे पहले गलतियां कर रही थी। लास्ट मोमेंट पे अर्जुन देशवाल का वो दो पॉइंट भुलाया नहीं जा सकता है। pawan Sherawat की हीरोइक इस पूरे मैच में सोलह पॉइंट भुलाया नहीं जा सकता है,
राकेश भाई पूछ रहे हैं, राकेश भाई हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, thank you so much Rakesh भाई हमारे साथ डेली जुड़ने के लिए। पहले तो सुनील भाई क्यों नहीं खेल रहे? सुनील कुमार वीजा इशूज की, इशूज की वजह से नहीं खेल रहे हैं, साउथ कोरिया नहीं पहुंच पाए अभी तक।
लेकिन शायद आ गए हैं, शायद आ गए हैं,
आ गए, शायद आ गए, तो फाइनल खेलते दिख सकते हैं ना आदि भाई।
फाइनल में दिख सकते हैं इंडियन टीम के साथ। आ, कल एक और मैच है हांगकांग से, तो उसमें भी दिख सकते हैं। ए टू टू भाई कह रहे हैं कि गिव अवे, गिव अवे भी हो जाएगा भाई। इंडियन फुटबॉल की जो लाइव स्ट्रीम है उस दिन उसमें भी आप जुड़ सकते हैं। लेबनान जो सैटरडे को फाइनल है, गिव अवे उसमें कर देंगे, कोई नहीं। आ,
क्या मोहम्मद रेजा शादलू ऑक्शन में जाएंगे according to your opinion? Brain bites भाई पूछ रहे हैं, ऑक्शन में जाना नहीं, पटना पायरेट्स नहीं छोड़ेगी।
नहीं भाई, कै, कैप्टन होंगे पटना पायरेट्स के सीजन, वो ऑक्शन में नहीं जाने वाले हैं। वो भी उन चुनिंदा खिलाड़ियों में से हैं जिनको अब टीम कप्तान बनाना चाहेगी, तो वो भी ऑक्शन में नहीं जाते हमें नजर आएंगे।
ऊपर पूछे गए भाई, पहले चीज तो आदि भाई कई सारे लोगों ने सचिन तंवर का पूछा है कि क्यों नहीं खिलाया, और एक आदित्य भाई हैं उन्होंने कहा कि क्या छुपा कर रखा हुआ है फाइनल के लिए, क्या ओपिनियन है आपका? सचिन तंवर को पहली चीज तो क्यों नहीं खिलाया गया?
अब मेरे को नहीं लगता, मेरे को आज समझ में नहीं आया क्यों नहीं खिलाया गया। अर्जुन देशवाल को लास्ट तक खिलाया गया, हालांकि उन्होंने जो लास्ट रेड किया उसी में सिर्फ उन्होंने दो पॉइंट हासिल किए, पूरे मैच में कोई पॉइंट हासिल नहीं किया। हो सकता है एक फैक्टर कि वो ज्यादा लेफ्ट कॉर्नर पर अटैक करते हैं तो वहां एक्सपीरियंस मोहम्मद रेजा शादलू का आ जाता, शादलू उनको टैकल कर लेते हैं, इस वजह से शायद इंट्रोड्यूस नहीं किया गया। और सब्स्टिट्यूशन की बात करें, सब्स्टिट्यूशन हुआ भी नहीं
और आदि भाई शादलू का भी आज नहीं हुआ, नहीं हुआ, सिर्फ एक सब्स्टिट्यूशन, वो क्योंकि टैक्टिकल सब्स्टिट्यूशन था, जब टीम के पास एक डिफेंडर चाहिए था तो उन्होंने विशाल भारद्वाज को आगे लाए, लेकिन एज सच आज कोई चेंज नहीं देखने को मिला।
वो भी क्योंकि हाँ
बड़ी चीज रही कि चेंज देखने को नहीं मिला, क्योंकि इतने तीन मैच हो गए थे ऑलरेडी, ये चौथा मैच था। तीन मैचेस में सेकेंड हाफ में हमें अक्सर मोहित और यहाँ पर सचिन तंवर देखने को मिलते थे, पर आज अनचेंज रही भारतीय टीम। एक चेंज जो था वो टैक्टिकल चेंज था, वो जरूरी था। और गिव अवे में क्या रखेंगे आदि भाई, गिव अवे में क्या होना चाहिए?
गिव अवे में इंडियन टीम की जर्सी, इंडियन फुटबॉल टीम की सबको जर्सी मिलेगी आप सभी को, तो टेंशन ना ले दोस्तों। गिव अवे भी ऑन है, आप सभी को गिव अवे में भी पार्ट ले लेना आप, उसमें भी बहुत मजा आने वाला है। तो आप सभी सैटरडे को जुड़ सकते हैं इंडिया लेबनान का सात बजे से हम जुड़ेंगे आपसे सेमीफाइनल मैच में।
सब सबका ये कहना है इंडिया फाइनल में जीतेगा, और आज के हीरोइक्स के बाद इंडिया को फाइनल में जीतना चाहिए, श्योरिटी है, लिख के ले लीजिए हंड्रेड परसेंट। और ईरान की टीम लेकिन पीछे आदि भाई बिल्कुल नहीं रही है। जो पिछले हमने कई सारे मैचेस देखे वन साइडेड अफेयर, हल्की टीमें थी, लेकिन आज दो पॉइंट का मार्जिन रह गया था जब उनतीस सत्ताईस से भारतीय टीम दो पॉइंट से लीड कर रही थी। वहां पर नितेश का एक शानदार टैकल, तैंतीस अट्ठाईस से भारतीय टीम ने मुकाबला अपने नाम कर लिया। आपकी स्क्रीन स्क्रीन पर ऑलरेडी यहां पर जो गेम प्ले रहा वो आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले है। pawan Sherawat 33 में से 16 पॉइंट्स अपने नाम करके गए हैं।
हम्म।
तीन बार उन्होंने ज्यादा पॉइंट्स अपने नाम करे, दो या दो से ज्यादा पॉइंट्स। इसके अलावा बात करें अर्जुन देसवाल लास्ट में आके दो पॉइंट अपने नाम करके।
क्रंच सिचुएशन में आके दो पॉइंट ले गए।
असलम इनामदार की तारीफ करनी पड़ेगी, छह पॉइंट अपने नाम किए। तीसरा सुपर टेन नहीं लगा पाए, लेकिन छह बहुत ही क्रूशियल पॉइंट अपने नाम करके गए हैं। बात करें डिफेंस की, नितेश के नाम चार पॉइंट, एक पॉइंट रह गया, पांच रेड हो जाती। सुरजीत और parvesh bhainswal के नाम एक एक पॉइंट रहा। यहां पर ऐसा स्कोर लाइन रहा है। नवीन नहीं खेले, सचिन नहीं खेले, सुनील अभी भी बाहर हैं, आ गए हैं ऐसा आदि भाई बता रहे हैं, लेकिन ओवरऑल मैच काफी शानदार रहा है।
हम्म।
और कल का मुकाबला पहले मैच में आपको देखने को मिलेंगे इंडिया वर्सेस हांगकांग के खिलाड़ी मैट पर, और कहीं ना कहीं बेंच स्ट्रेंथ आजमाना चाहेगी भारतीय टीम, क्योंकि फाइनल में ऑलरेडी क्लियरेंस मिल गया है, तो ऑलरेडी क्लियर हो चुका है।
हम्म।
और आप फोन पर लगे हुए हैं, अभी एक कमेंट आएगा कि आप पबजी खेल रहे हैं।
<laughs> नहीं भाई, वही एफटी एफटी देना भूल गया था मैं।
<laughs>
ये एक मिलियन और इंडिया के जीत की खुशी में थोड़ा हो जाता है,
हो जाता है, कभी कभी बह जाते हैं। और क्यों नहीं बहेंगे यार, इमोशन का ज्वार बाटा, जब भी भारतीय टीम जीतती है, जब भी तिरंगा लहराता है, तो इमोशंस तो यार जाते हैं, स्काई हाई हो जाते हैं। और अर्जुन ओनली थ्री रेड, पांच से छह रेड किए हैं जैमिन भाई, लेकिन पॉइंट सिर्फ दो लिए हैं और अच्छे समय पर लिए हैं। लेकिन क्या सचिन तंवर को लाया जा सकता था, ये अभी भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक पहेली बना हुआ है। लेकिन फाइनल के लिए रेडी होंगे, मैच रेडी होंगे। और कल का जो हांगकांग के खिलाफ सुबह साढ़े सात बजे मुकाबला होगा, उसके लिए तो खैर हम मौजूद नहीं रह पाएंगे, आ, लेकिन हम आपको फाइनल में जरूर मिलेंगे, जो कि कल ही दोपहर में दो बजे से खेला जाएगा। और
विशाल भारद्वाज गलती बहुत क्यों कर रहा है? वो कल भी किसी ने भाई कमेंट किया था कि वो थोड़ा एडवांस टैकल ज्यादा करते हैं, उसके चक्कर में गलती हो जाती है, तो उनका कमेंट सही था। गिव अवे सैटरडे पे होगा गाइस, बिल्कुल आ, आप सभी आ जाना सात बजे से सैटरडे को। इंडियन फुटबॉल को भी उस दिन सपोर्ट कर देना दोस्तों। तो गिव अवे उस दिन होगा, इंडियन टीम की नेशनल जर्सी मिल, मिलेगी गिव अवे में, तो उस दिन आ सकते हैं आप। और एक दो कमेंट ले लेते हैं। pardeep narwal क्यों नहीं खेल रहे हैं? pardeep narwal को भाई टीम में लिया नहीं गया, पता नहीं क्या रीजन था, किसी को नहीं पता।
मैं बता रहा हूं रीजन यही था, जैसे ईरानियन टीम में आप देख रहे हो बड़े नाम मिसिंग है, वैसे इंडियन टीम के बड़े नामों को मौका अभी नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि रेस्ट यहां पर ज्यादा जरूरी है।
बट बट भाई ये जगह था, ये मौका था कि उनको दिया जाए गेम टाइम, क्योंकि ये pkl के बाद से डोमेस्टिक tournament भी ज्यादा नहीं खेला है पर बड़े खिलाड़ियों ने।
pkl
डोमेस्टिक tournament में एक सिविल सर्विसेज tournament था, उसमें भी pardeep narwal ने नहीं खेला था।
लेकिन मुझे एक्चुअली आदि भाई लगता नहीं है, हम इतनी बात कर रहे हैं कि टीम से बाहर निकाल दी गए, ऐसा हो गया वैसा हो गया, लेकिन मुझे अभी भी यही लग रहा है कि pardeep narwal हो, राहुल चौधरी हो, मनिंदर सिंह हो, भरत हो, या जितने भी नामी गिरामी खिलाड़ी हैं, स्टार खिलाड़ी जिनको टीम में होना चाहिए था, जितने इतने चाहने वाले हैं ऑलरेडी pardeep narwal भाई के, और बड़े स्टार खिलाड़ियों के, राहुल चौधरी के, मनिंदर सिंह के।
तो
मुझे लगता है कि इनको यही रीजन है कि बेंच स्ट्रेंथ जो यंगस्टर्स हैं उनको मौका इस टूर्नामेंट में दिया गया है।
हम्म।
वेयर एज जब आप देखेंगे फाइनल जो टीम बनने वाली है एशियन गेम्स के लिए, वहां पर तब्दीलियां जरूर होंगी। मैं अभी भी, मेरे को डेड श्योरिटी है pardeep narwal will make it into the top 12 in the Asian Games.
हाँ, तो अगर ऐसा हुआ तो सारे फैंस के लिए खुशखबरी होगी, pardeep narwal के फैंस के लिए।
Brain bites भाई पूछ रहे हैं कि, अ, मिराज शेख खेलेगा और जानकुन ली पर क्या है pkl पे
मिराज शेख तो भाई कब दोनों दोनों के दोनों ने रिटायरमेंट ले चुका है भाई, तो ये दोनों तो खेलते दिखेंगे ही नहीं।
ले लिया।
प्लीज आंसर एजे भंडारी भाई, आपने क्या पूछा था? आ, भाई क्या फुटबॉल? एजे भंडारी भाई एक बार जरा नीचे की जगह कमेंट देख ले,
एजे भंडारी भाई पूछ रहे हैं क्या भाई क्या फुटबॉल मैच भी लाइव दिखाते हैं क्या?
क्या फुटबॉल मैच? बिल्कुल लाइव दिखाते नहीं है बट लाइव कमेंट्री होती है। आप अगर चाहें तो दूसरे विंडो पे आप मैच खोल ले,
डिस्प्ले कर सकते हैं दूसरे विंडो पर मैच और एक विंडो पर हम, हम सभी के फेवरेट, हम सभी के फेवरेट आशीष सर, आशीष नेगी आप सभी के चहेते और हम सभी के चहेते आपको मिल जाएंगे, हार्दिक भाई मिल जाएंगे और कभी कभार आदि भाई भी मिल जाएंगे आपको।
लाइव कमेंट्री बिल्कुल। हम्म तो टेंशन नहीं लेना, इंडियन फुटबॉल भी आप एंजॉय कर सकते हैं इस चैनल पे।
<laughs>
इस चैनल पे आपको डेली स्पोर्ट्स की खबरें मिलती है इस चैनल पे। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो डेली पूरा राउंड अप मिलता है कि आज के दिन में क्या हुआ, आज के दिन में क्या घटा स्पोर्ट्स में, वो सारा राउंड अप आता है। तो आप अगर स्पोर्ट्स लवर हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। ऑलरेडी आज हमने 1 मिलियन सब्सक्राइबर टच किया है। हम होप करेंगे 1 का 2, 2 का 4 जल्दी हो, तो मल्टीप्लिकेशन जल्दी हो।
हम्म
आप सभी फैंस के लिए हम थोड़ा और कोशिश कर रहे हैं बेहतरीन चीज लाने के लिए, तो आप ट्यून रहे।
एक बड़ा सरकास्टिक सरवन खर्रा भाई का कमेंट आया, मोहित को हित में क्यों नहीं लाया गया, खेल क्यों नहीं रहे? तो आज ना मोहित खेले हैं भाई और ना सचिन तंवर को मौका दिया गया है, मुझे लग रहा है ना नवीन है।
ना नवीन आए, आ, बिल्कुल
नवीन तो एक्चुअली कंसर्न अभी भी मुझे लग रहा है एक ऑफिशियल स्टेटमेंट उनकी तरफ से या मैनेजमेंट की तरफ से नहीं आया है भाई,
नहीं, उनकी तरफ से तो आ गई थी कि उनको कोई चोट नहीं लगी है।
उनको कोई चोट नहीं लगी है।
आज नवीन वार्म अप भी एक टाइम पे कर रहे थे, हाफ टाइम पे। आ, हो सकता था कि बोला गया था कि तैयार रहे आप, क्योंकि अर्जुन देशवाल नहीं उतना परफॉर्म कर पा रहे थे। स्ट्रैटेजिक टैक्टिकल ऐसा डिसीजन होगा कुछ, जो कि मैं बात कर रहा हूं, सचिन तंवर को लेफ्ट कॉर्नर पे अटैक नहीं करवाना था क्योंकि शादलू आज एक्सपीरियंस कैरी कर रहे थे।
लेकिन आज रंग में नहीं दिखे आदि भाई।
हम्म
शादुलू 5 से 7 बार आउट हुए हैं, जिसमें से ऑलमोस्ट ऑफ द टाइम, मतलब 5 बार मेरे ख्याल से pawan Sherawat ने आउट किया है मोहम्मद रेजा शादलू को। आज शादलू का रंग नहीं चला,
और फैंस को यह भी बता दे कि इंडियन टीम पहली टीम है जो कि फाइनल में पहुंच चुकी है।
पहुंच गई है, ऑफिशियल हो गया है कि फाइनल में पहुंच चुकी है, 4 में से 4 मैचेस जीत लिए हैं, अनबीटन रन अभी भी चला आ रहा है।
अब बिल्कुल
और आज का मैच एक्साइटमेंट से भरपूर था।
हम्म
तैतीस अट्ठाईस के मार्जिन से भारतीय टीम ने अपने नाम कर लिया है मुकाबला और कल फाइनल मुकाबला, एक बड़ा महामुकाबला, सेम टीम जुड़ने वाली है, लेकिन आप जुड़ना मत भूलिएगा,
बिल्कुल। आपको क्या लगता है दोस्तों, ईरान या जापान में से कौन सी टीम भारत के खिलाफ फाइनल में होगी?
खेलने वाली है।
क्योंकि दोनों टीमों के पास अपॉर्चुनिटी है अभी कि दोनों फाइनल में आ सकते हैं। कल के उनके मैचेस पे डिपेंड करेगा कि वो कैसा खेलते हैं, तो उसके बेसिस पे फाइनल कौन टीम खेलेगी। इंडिया के खिलाफ किसको आप देखना चाहेंगे, ईरान या फिर जापान? ये भी इंपॉर्टेंट है। एक दो और कमेंट मन
आज आज बेसिकली कई सारे लोग पूछ रहे हैं कि आज इंडियन टीम कैसी खेली, ओवरऑल एक ओवरव्यू दे देते हैं। pawan Sherawat मैच में काफी शानदार रहे, अर्जुन देसवाल सिर्फ दो पॉइंट डिसअपॉइंट किया है, एक्चुअली डिसअपॉइंट किया है, रेडिंग ऐसी नहीं है कि उनको एक दो दी गई है, चार पांच रेड दी गई है और उसमें सिर्फ दो पॉइंट। naveen express खेले नहीं। इसके अलावा असलम इनामदार जो काम करा है उन्होंने अभी तक भुलाया नहीं जा सकता। आज रेड अच्छी खासी करी है, एमटी पे ज्यादा भरोसा था क्योंकि टाइम ज्यादा वेस्ट करना था।
हम्म
अशन कुमार जी के हवाले से ऑलरेडी ये सूचनाएं मिल गई होंगी, भाई टाइम वेस्ट करके खेलिए, टाइम निकाल के खेलिए, क्योंकि यहां पर मैच जीतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। छह पॉइंट असलम इनामदार के नाम रहे। सचिन तंवर को बेंच गर्म करने को आज दी गई। parvesh bhainswal सिर्फ एक पॉइंट मिला है डिफेंस करते हुए, सुरजीत के नाम एक पॉइंट रहा है, नितेश के नाम चार पॉइंट रहे हैं।
एक बार एफटी एफटी स्कोर बता दें आप।
तैतीस अट्ठाईस रहा है फुल टाइम स्कोर, पांच पॉइंट से भारतीय टीम ने जीत हासिल करी और क्लोज डाउन मैच था, काफी इंटरेस्टिंग मैच था। लास्ट तक आखिरी के दो मिनट काफी ज्यादा क्रूशियल है, जिसमें से आखिरी मिनट तो इंडियन टीम ने अपने नाम कर लिया था। पहले the favour goes to Nitesh and आखिर में अर्जुन देसवाल दे रहा है, लेकिन दुरुस्त है, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आखिरी रेड पर दिला दिए भारतीय टीम की तरफ से। मोनू गोयल खेले, कल खेलेंगे, जरूर खेलेंगे। यहाँ पर ब्रेन बाइट्स भाई पूछ रहे हैं, जैन कुनली ऑलरेडी रिटायरमेंट ले चुके हैं, मिराज शेख भी रिटायरमेंट ले चुके हैं। सागर राठी, सागर राठी कौन है भाई? सागर राठी,
सा, बिल्कुल सागर राठी तो इसमें स्क्वाड में ही नहीं है बिल्कुल।
सागर राठी स्क्वाड में ही नहीं है। और मेरे ख्याल से if I am not wrong Sagar Rathi Tamil Thalaivas में है शायद, शायद तमिल थलाइवास में है, मेरे को ध्यान नहीं है।
दोस्तों एक क्वेश्चन आप सभी kabaddi Fans जितने अभी हमारे साथ साढ़े चार हजार लोग जुड़े हुए हैं, क्या आप फाइनल के लिए Asian Kabaddi Championship कल जो फाइनल है उसके लिए मोहित चिल्लर को हमारे साथ देखना चाहेंगे कि नहीं? कबड्डी लेजेंड मोहित चिल्लर क्या देखना चाहेंगे आप कल उनको हमारे साथ बैठे हुए? वो भी जुड़ सकते हैं, आपके ओपिनियन है, आप बताओ पहले क्या आप देखना चाहोगे मोहित चिल्लर सर को हमारे स्टूडियो में?
मैं, मैं क्या कमेंट कर सकता हूं, मैं देखना चाहूंगा यार, मैं देखना चाहूंगा मोहित भाई को हमारे साथ, मोहित भाई हमारे साथ जुड़े और इस यहाँ पर स्टूडियो हमारे khelnow की शोभा बढ़ाए। फाइनल में एक बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा जहां पर मोहित भाई की आवाज, मोहित भाई का चेहरा आपको देखने को मिल सकता है, लाइव Commentary करने को देख सकते हैं हम सभी के फेवरेट मोहित चिल्लर। तो भाई कमेंट में फटाफट दिखाए यहाँ पर यस ब्रदर, बिल्कुल यहाँ पर राहुल चौधरी, यहाँ पर सबका यस आ रहा है यार, सबका यस।
Yes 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 तो आप कल आपके ऊपर है कि आप एक बार प्रोडक्शन टीम से चाहूँगा एफटी भी दे दे चल।
फुल टाइम भी दे दे अंकुश भाई, एक बार फिर से फुल टाइम का डिस्प्ले कर दीजिए। कई सारे लोगों की आस के कि स्कोर क्या रहा था, तो तैंतीस अट्ठाईस स्कोर रहा था। भारतीय टीम ने पांच पॉइंट, फंसा हुआ मुकाबला, लेकिन पांच पॉइंट से जीत हासिल कर ली है।
Yes of course, no need to ask editing wings भाई। तो देखते हैं भाई, मोहित भाई अगर फ्री हुए तो कल मोहित भाई भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस चीज के लिए। और एक बार कमेंट में एक आया था कमेंट की थैंक यू आप दोनों को हिंदी कमेंट्री करने के लिए।
अरे thank you so much, thank you आपका है एक मिलियन सब्सक्राइबर्स करने के लिए।
अरे विपुल भाई ये रहे, विपुल भाई थैंक यू भाई, आ, हम हमारी तरफ से भी आपको थैंक यू, आप जुड़े रहे हमारे साथ तब हम कर पाए।
वासु भाई पूछ रहे हैं सिड देसाई पे, क्योंकि सिद्धार्थ देसाई वासु भाई इंजरी कंसर्न्स काफी ज्यादा रहे हैं, पिछला
सिद्धार्थ देसाई कैंप बहुत लेट ज्वाइन किए थे क्योंकि इंजरी था उनको, जो 32 बंदों की कैंप लगी थी बैंगलोर में उसको बहुत लेट ज्वाइन किया था सिद्धार्थ देसाई ने।
बहुत लेट ज्वाइन किए थे। और मनोज, मनोज जी यही सेम रीजन मनिंदर सिंह का भी था, पारिवारिक कारणों की वजह से, कुछ बेसिकली पर्सनल इश्यूज की वजह से कैंप नहीं ज्वाइन कर पाए थे, इसीलिए मौका नहीं मिल पाया। लेकिन बात करें तो विपुल भाई थैंक यू. और यहां पर शानदार कमेंट सभी लोग कर रहे हैं, सभी का शुक्रिया अदा, एक मिलियन सब्सक्राइबर्स। और हिंदी कमेंट्री तो देखिए हम आपके लिए करते ही रहेंगे, आज जब जब ऐसा मौका मिलेगा हम आपके सामने आ जाएंगे। और एक आपके सामने पिन्ड मैसेज है, उसको ध्यान से देखिए, क्योंकि हम गिव अवे करने वाले हैं इंडिया वर्सेस लेबनान के फुटबॉल मैच में। नेशनल टीम की जर्सी गिव अवे होगी, कुछ चुनिंदा लोगों को होगी जो लकी विनर्स होंगे बेसिकली।
लकी विनर्स होंगे, तो उस दिन अगर चाहिए तो आप ज्वाइन बिल्कुल कर सकते हैं सैटरडे को स्ट्रीम सात बजे से।
ज्वाइन करिए, आपको आशीष सर मिलेंगे, आशीष नेगी, आप सभी हम सभी के चहीते, इसके अलावा हार्दिक भाई मिलेंगे।
हम्म
और इंडिया वर्सेस लेबनान, जितना प्यार आपने इंडिया वर्सेस ईरान को दिया है उतना या उससे ज्यादा प्यार इंडिया वर्सेस लेबनान को दे, क्योंकि football is a game where we have to overcome obstacles. अभी ऑब्स्टेकल है, बाद में जाके अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेंगे ऑब्स्टेकल्स से और इंडियन फुटबॉल को भी ऊपर पहुंचाएंगे।
और गिव अवे का अपडेट आया हमारे पास कि हम उस दिन पूछेंगे आपसे चार सवाल और चार सवाल पे चार जर्सी,
कबड्डी तो ऊपर जा ही रहा है अभी भाई। चार सवाल बिना गूगल करे आपको जवाब देने हैं, पहले बता दे रहा हूं।
जो सबसे पहले जवाब देगा मैच के दौरान चार सवाल आपसे पूछे जाएंगे, चार सवाल में से जो पहला जवाब दिया उसको एक जर्सी, अगला क्वेश्चन हम फिर पूछेंगे जो पहला जवाब दिया उसको फिर एक जर्सी।
और हाँ, टाइम नहीं लेना और बिना गूगल करे देना है आपको।
बिल्कुल, तो ये है गिव अवे का फॉर्मेट। सात तारीख को बिल्कुल आप ज्वाइन करें हमारे साथ।
अरे मनो, मनोज झा जी कह रहे हैं हम आपके साथ हैं, आपका बहुत जल्द दो मिलियन होगा। Thank you so much Manoj ji, अ, इतनी सारी शुभकामनाएं, इतना सारा प्यार देने के लिए।
Thank you भाई, thank you, thank you, thank you.
और ब्रेन बाइट्स भाई लगातार करे जा रहे हैं, मिराज शेख और जैंगकुन ली भाई दोनों रिटायरमेंट ले चुके हैं ईरान और साउथ कोरिया की टीम की तरफ से।
ले चुके भाई।
तो अब अगला कमेंट आप कर दें कि क्या इंडियन टीम कल, देखिए जीत तो रहा है, इसमें तो कोई दोहराया नहीं है, फाइनल मुकाबला ईरान के खिलाफ, क्या मार्जिन होने वाला है?
नहीं दे, देखना किसको चाहते हैं, जापान को भी ईरान को।
जब हाँ, ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, जापान को कि ईरान को।
और कल चाहे जापान ईरान का ही मैच है आमने सामने।
प्रसाद भाई पूछ रहे हैं questions will be based on यूपीएससी लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं आप लोगों के लिए। ये मैं मजाक कर रहा हूं, इंडियन फुटबॉल से आएंगे यार, come on, India versus Lebanon का मैच है तो इंडियन फुटबॉल से भी आ सकते हैं।
नहीं भाई,
अभी देखिए हमें भी नहीं पता, आ, नहीं एक्चुअली मुझे नहीं पता, मैं रफ गेस लगा रहा हूं, इंडियन फुटबॉल से ही आने चाहिए इंडिया वर्सेस लेबनान के मैच में।
इंडियन फुटबॉल से ही आएंगे, बिल्कुल इंडियन फुटबॉल।
आप सभी ट्यून रहिएगा, इतना सारा प्यार देने के लिए एक बार फिर से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं आपका। मैं आदि भाई और khelnow TV, khelnow kabaddi, khelnow cricket, khelnow FC की पूरी टीम आपको देती है। Thank you so much. Give away होगा। If Iran in final the match will be extreme and if Japan in the final it will be very easy for India, but I will choose first case India. India तो ऑलरेडी देखिए एडिटिंग विंग्स भाई ऑलरेडी पहुंच चुकी है, फर्स्ट टीम बन गई है Asian Kabaddi Championship 2023 में, फाइनल में जिसने जगह बना ली है। चार में चार मैच यार, ऐसे ही थोड़ी ना टीम इंडिया का परचम ऊपर लहराता है जब तिरंगा लहराता है। Pawan Sehrawat man of the match, मतलब विदाउट अ डाउट 16 पॉइंट्स 33 में से, और किसे मिलेगा यार, और इसके अलावा किसको दोगे आप?
हम्म, सोलह पॉइंट्स।
आप भी कमेंट कर दो pawan Sherawat का मैच कैसा रहा। एडिटिंग विंग्स भाई, हम भी इंडिया वर्सेस जापान तो नहीं देखना चाहते हैं, वन साइडेड अफेयर हो जाएगा एक बार फिर से। सर मेरा नाम ले लीजिए, रणधीर भाई है, रणधीर पांडे भाई, बिल्कुल thank you so much Randhir भाई, thank you so much Prasad भाई, एक million keep it up, thank you so much Prasad भाई।
Thank you भाई, thank you.
राहुल भाई मैच किस ऐप पर देख सकते हैं? तो राहुल भाई मैच जो है ब्रॉडकास्ट कोई भी नहीं कर रहा है, एक यूट्यूब चैनल है, आ, पहले तो हमारा khelnow kabaddi, आप उस पर मैच एंजॉय कर सकते हैं,
हमारा khelnow TV पे आप देख ही रहे हो तो क्यों जाना है भाई।
khelnow टीवी पर देख रहे हैं, और यहीं पर आपको लाइव कमेंट्री भी मिलेगी हिंदी में,
अगर आपको, आपको लग रहा है कि अभी हम ज्वाइन किए तो आप पीछे स्ट्रीम करके देख सकते हैं, पूरा मैच स्ट्रीम होता है।
पूरा मैच स्ट्रीम्ड है, आप पीछे करके देख सकते हैं, रिवाइंड करके पूरा मुकाबला देख सकते हैं आप।
नाम ले निशांत भाई, सौरभ भाई का नाम ले आप।
निशांत भाई है हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सौरभ भाई हैं, चौधरी भाई हैं, थैंक यू सो मच आप सभी का जुड़ने के लिए। पूनम ढिल्लो जी पूछ रहे हैं सुनील नॉट प्लेइंग, तो सुनील पूनम जी उनका वीजा इशू चल रहे थे और यही सेम इशू पाकिस्तान की पूरी टीम और श्रीलंका की पूरी टीम के साथ हुआ है कि उनको साउथ कोरिया आने में दिक्कत परेशानी इसीलिए हुई है क्योंकि वीजा में बहुत ज्यादा इशू हुआ है, इसलिए टीम आ नहीं पाई।
पाकिस्तान श्रीलंका।
सुनील कुमार मलिक के साथ भी यही हुआ है कि टीम में तो थे, स्क्वाड में भी थे, कप्तान थे, एक्चुअली रेगुलर कैप्टन थे, आ नहीं पाए यहां पर साउथ कोरिया, इंडिया से रवाना नहीं हो पाए। लेकिन अब खबर आ रही है आदि भाई कि आ चुके हैं, ऑलरेडी साउथ कोरिया आ चुके हैं, तो कल आपको हांगकांग के मुकाबले में दिख सकते हैं।
हम्म, या
इसके अलावा फाइनल में तो दिखेंगे, लेकिन बैठाया किसको जाएगा? क्या parvesh bhainswal को बैठाया जाएगा? लेकिन parvesh bhainswal और सुनील कुमार की जोड़ी बहुत गोल्डन जोड़ी रही है। Thank you so much Saurabh भाई कमेंट्री हमारी तारीफ करने के लिए। जैमिन भाई thank you so much, Vipul भाई thank you so much sir, kabaddi में बहुत अच्छा डिफेंडर हूं पर uh, मुझे सिलेक्ट क्यों नहीं करते?
आपको आपको कैंप में जाना पड़ेगा विपुल भाई इसके लिए। और
स्काउट स्काउट बहुत सारे pkl teams ने।
बिल्कुल, जितने भी कबड्डी की एक्चुअली टीमें pkl की टीमें स्काउट करती हैं तो आपको अपना जो शोकेस करनी है अपनी एबिलिटी कबड्डी में विपुल भाई, वो आपको स्काउटिंग टीम के सामने करनी पड़ेगी और एक अच्छे मैदान पर करनी पड़ेगी जहां पर एटलीस्ट जो स्काउटिंग टीम है वो जाके देख सके।
नहीं, अभी अभी क्यों कुछ दिन पहले ही राम मेहर सिंह की गुजरात जायंट्स वो स्काउटिंग पे निकले थे राम मेहर सिंह।
बिल्कुल, एक्चुअली उनको टीम बिल्ड करनी है आदि भाई, उनको टीम में देखना है कि ऑक्शन में ऐसे कौन-कौन से खिलाड़ी हैं, यंगस्टर्स चाहिए उनको।
अशन बिल्कुल। यंगस्टर चाहिए, क्योंकि अब वेटरन रिटायर हो रहे हैं इस pkl से, तो अब चाहिए यंगस्टर जो कि ऐसा खेल दिखाए कि पूरी दुनिया देखते रह जाए।
बिल्कुल।
और पिछले सीजन हमने देखा स्काउट के स्काउटिंग की गई नरेंद्र कंडोला की, अंकुश की, और वो छा गए।
और ब्रेन बाइट्स भाई ने अपना क्वेश्चन बदल लिया है, सर इन pkl वो भी तो बताओ प्लेयर्स। देखिए ब्रेन बाइट्स भाई, अभी कुछ भी टीमों ने क्लियर नहीं किया है। pkl की टीमें क्लियर करेंगी कि किन किन खिलाड़ियों को रिटेन किया है और किन किन खिलाड़ियों को रिलीज कर दिया है। जो खिलाड़ी रिलीज होंगे वही ऑक्शन में नाम आएंगे, लेकिन अभी तक नाम जो है लिस्ट आई नहीं है, तो हम ऐसा क्लियर बता नहीं सकते। लेकिन आप बड़े बड़े खिलाड़ियों को छोड़ना नहीं चाहेंगे कोई भी टीमें।
हम्म।
यहां से हम देख रहे हैं एक जो क्लियर कट चीज हमें सामने देखने को मिली वो pardeep narwal भाई हमारे यहां पर khelnow TV के प्लेटफॉर्म पर आकर उन्होंने कहा था कि यूपी योद्धा तो नहीं छोड़ रहे हैं उनको, यूपी योद्धा ऑलरेडी pardeep narwal भाई ने कह दिया है। तो अब एक चीज तो क्लियर है कि pardeep narwal आप सभी के फेवरेट, हम सभी के फेवरेट, एक बार फिर से आपको यूपी योद्धास में खेलते दिखेंगे।
यूपी योद्धाज की जर्सी डॉन करते दिखेंगे, बट यूपी के लिए मेजर कंसर्न ये होगा कि एक सपोर्टिंग रेडर सुरेंद्र गिल पिछले season most of the time injured रह गए थे, तो pardeep narwal फॉर्म में वापसी भी किए थे तो उनको सपोर्ट नहीं मिल पाया था। तो इस बार बहुत इंटरेस्टिंग होगा।
सपोर्ट नहीं मिल पाया था।
फाइनल किसके बीच होगा, कौन कौन सी टीम?
इंडिया ईरान, मतलब
विशाल भाई, ईरान के अभी इंडिया पहुंच चुकी है फाइनल में, ईरान और जापान में से किसी एक टीम को जाना है कल फाइनल में। जो टीम पहुंची इंडिया का उससे मुकाबला है दो बजे कल ही, कल इंडिया दो बजे फाइनल खेलेगी। तो आप सब वापस से जुड़ना हमारे साथ। एशिया कप के बाद कबड्डी कप देखने को मिलेगा, प्रो कबड्डी नहीं asian kabaddi में,
प्रसाद भाई पूछ रहे हैं asian kabaddi में देखने को मिलेगा, ए, ए,
एशियन गेम्स में, सॉरी एशियन गेम्स तेईस सितंबर से शुरू हो रहा है, तो उसका भी लुत्फ आपको कहां उठाना, इसी चैनल पे।
यहां उठाना है और आपके साथ लाइव कमेंट्री फिर से लेकर आएंगे, सब पूरा ब्यौरा देंगे, पूरा हाल बयां करेंगे। एशियन गेम्स सितंबर में होने वाले हैं, वहां पर इंडियन टीम एक बार फिर से देखने को मिलेगी और वहां पर आप सभी के स्टार खिलाड़ी मनिंदर सिंह कह लीजिए, राहुल चौधरी कह लीजिए, pardeep narwal द गोट खिलाड़ी कह लीजिए, ये सभी आपको खेलते दिख सकते हैं।
हम्म।
सितंबर के बाद pkl तक आपको इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन अब आपको ज्यादा इंतजार कराएंगे नहीं, क्योंकि आपको चीजें, अपडेट्स, न्यूज आप तक पहुंचती रहेगी khelnow TV के प्लेटफॉर्म पर। तो ट्यून रहिएगा हमारे साथ। सुरेंद्र नाड़ा क्यों नहीं खेल रहे हैं? तो सुरेंद्र नाड़ा कैंप का हिस्सा नहीं थे इसलिए नहीं खेल रहे हैं। इसके अलावा मतलब अच्छे खिलाड़ी तो हैं, लेकिन आदि में क्या वजह हो सकती है कि सुरेंद्र नाड़ा नहीं है?
आ, सुरेंद्र नाडा टीम में नहीं है क्योंकि आ, एक वो होता फॉर्म होती है एक और एक कबड्डी में एज भी होती है।
फॉर्म होती है।
थोड़े प्लेयर जल्दी रिटायर हो जाते हैं बट फॉर्म इस बार उतना pkl में लास्ट में फॉर्म पकड़ लिया था सुरेंद्र नाडा ने बट एक उतना फॉर्म नहीं दर्शा पाए और इसकी वजह से टीम में और ट्रेनिंग कैंप के बेसिस पे सिलेक्शन हुआ है। तो आप ट्रेनिंग कैंप पे जिन खिलाड़ियों ने बढ़िया परफॉर्म किया होगा उनकी सिलेक्शन हुई है।
निशान भाई कह रहे हैं नाम ले लो, तो निशान पनवर भाई थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए। रणधीर भाई कह रहे हैं, रणधीर पांडे कि स्टार स्पोर्ट्स के एड पे नवंबर में pkl लिख रहा है। बिल्कुल हम भी रणधीर भाई यही कह रहे हैं कि ऑक्शन अगस्त में हो सकते हैं, होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, 99% आप लेके चल लीजिए, क्योंकि हर साल अगस्त में ही होते हैं।
वही कह रहे हैं। ज़्यादा हम्म।
इसके अलावा pkl आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 19 नवंबर को खत्म हो जाएगा, उसके ठीक बाद
तो 25 नवंबर के अराउंड से आप 25 नवंबर के अराउंड आप सोच सकते हैं pkl का दसवां सीज़न स्टार्ट हो सकता है।
pkl
When second half will start भाई सेकंड हाफ़ खत्म हो गया भाई मैच खत्म हो गया इंडिया की स्कोर लाइन आपके सामने है तैतीस अट्ठाईस से।
फाइनल स्कोर लाइन है ये 33-28 से इंडिया ने ऑलरेडी जीत लिया है, लगातार चार मैच में चार जीत। आर्क राइवल ईरान को दी है पांच पॉइंट से पटकनी और बना लिया जगह फाइनल में।
बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच था। अगर आपने मैच मिस किया होगा तो आप वापस से पीछे जाके रिवाइंड करके ये स्ट्रीम देख सकते हो। बहुत ही कांटे की टक्कर थी। लास्ट में अर्जुन देशवाल ने दो पॉइंट्स लिए, सुपर टैकल किया यहाँ पे नितेश ने, तब जाके भारतीय टीम को ये विक्ट्री मिली। pawan Sherawat 16 पॉइंट हासिल किए, उनकी हीरोइक्स अलग। तो आप इस मैच में कौन man of the pawan Sherawat भाई 16 पॉइंट्स लिया उन्होंने तो कोई मतलब डाउट नहीं है कौन होना चाहिए।
इसमें तो कोई डाउट नहीं है, pawan Sherawat 16 पॉइंट यार, मतलब तीन बार मल्टी पॉइंट रेड करी है और यही वजह रही है कि pawan Sherawat के नाम आज सेहरा सजने वाला है man of the player का।
brain bites भाई, उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है दोनों ने, कहाँ से खेलेंगे वो दोनों?
ब्रेन बाइट्स भाई लगातार सेम कमेंट करते जा रहे हैं।
सुनील परवेश की जोड़ी वैसे सुरेंद्र नाडा और मोहित चिल्लर की जोड़ी, बिल्कुल भाई। और इसी बता दे आपको कि अगर आप चाहते हो तो कल मोहित भाई भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं फाइनल के लिए, वो भी हमारे साथ आपको हिंदी में commentary करते मिल सकते हैं, तो मोहित भाई भी आ सकते हैं कल, आपकी ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है।
बिल्कुल
और ऑलरेडी मोहित और सुरेंद्र की जोड़ी यहाँ भी बन चुकी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं, वो बिल्कुल pkl के सेमीफाइनल के दिन दोनों की जोड़ी आई हुई थी, सुमो की जोड़ी, बिल्कुल।
देख सकते हैं, लुत्फ उठा सकते हैं। सुमो की जोड़ी, शानदार सुनहरी जोड़ी इंडियन इतिहास की अभी तक की मैं कह सकता हूं मेरी पर्सनल फेवरेट जोड़ी रही है।
हाँ, तो इंडियन टीम में दो ही सबसे फेमस जोड़ी है, सुमो की जोड़ी, उसके बाद परवेश सुनील की जोड़ी आई थी।
बिल्कुल।
सुमो की जोड़ी ऑलरेडी khelnow TV पर आ चुकी है, आप वो भी
Why Ankush is not here, Ankush भाई बैक एंड संभाल रहे हैं इसलिए यहां पर नहीं है।
अब वो बैक एंड पे ही रहेंगे लेकिन। <laughs> और अंकुश भाई जैनकुल्ली क्यों नहीं खेल रहे हैं? जैनकुल्ली नहीं खेल रहे हैं भाई, मन नहीं हो रहा उनका खेलने का। मैच धर लो। आ, आ, अच्छा ठीक है, निठोरा विलेज में आकर कबड्डी खेलेंगे निशु भाई कह रहे हैं। निठोरा विलेज, आप एड्रेस बता दीजिए, हम आ जाएंगे।
अरे फिनिक्स भाई कौन से मैच देख रहे थे?
निशु भाई इंडिया हार गई, कह रहे हैं इंडिया हार गई है, तो फिनिक्स भाई इंडिया हारी नहीं है, पांच पॉइंट से जीत गई है।
कह रहे
लगता है इन्होंने आखिरी के दो मिनट मिस कर दिए। तो आखिरी के दो मिनट का रोमांच कुछ कुछ ऐसा था कि चार पॉइंट से भारतीय टीम लीड कर रही थी, लेकिन नौ नंबर के खिलाड़ी आए, एक शानदार टैकल किया pawan Sherawat को, बेंच पे भेजा। फिर pawan Sherawat दो, दो मिनट ढाई मिनट करीबन मैच में नहीं दिखे। वहां से आखिरी का जो मिनट था काफी क्रूशियल था। सबसे पहले नितेश ने किया सुपर टैकल, दो पॉइंट अपने नाम किए, वहां से लीड गई चार पॉइंट की और तीन पॉइंट की।
रूशी भाई का कमेंट ले आप, रूशी भाई का कमेंट ले, कह रहे हैं लाइव देखने नहीं मिलेगा क्या?
कहां चले गए ऋषि भाई?
भाई लाइव हो चुका है, मैच खत्म हो चुका है, आप रिवाइंड करके देख सकते हैं, स्ट्रीम आपको देखने को मिल जाएगा। इंडिया जीत चुकी है मैच, इस पे हमने लाइव स्ट्रीम किया है मैच, Hindi commentary आपको मिल रहा है, क्योंकि मेन स्ट्रीम पे तो साउथ कोरियन में commentary हो रही है जो कि हम में से किसी को नहीं समझ में आएगा।
किसी को नहीं आती भाई, साउथ कोरियन ट्रांसलेट करनी पड़ेगी तब तक मैच चला जाएगा। कबड्डी की यही तो खास बात है, चालीस मिनट का मैच होता है और उसी उस चालीस मिनट में इतना रोमांच हो जाता है, इतना एंटरटेनमेंट मिल जाता है कि आप कहते हो यार ये बार बार मैच क्यों नहीं हो रहे हैं।
pkl कब है, pkl कब है, ये जानने के लिए आपको भाई खबर कबड्डी की एपिसोड सेवन देखना होगा, जो कि कल सुबह आ जाएगी या फिर आज शाम तक आ जाएगी, कोशिश यही है। तो कल सुबह आपको पता चल जाएगा pkl का दसवां सीजन कब है दोस्तों। और विकास कंडोला, विकास कंडोला भी टीम में नहीं है भाई। अंकल को, ankle hold king Nada, Surendra Nada, बिल्कुल भाई।
Ankle hold king Nada, Surender Nada, बिल्कुल। लाइव कहाँ है? तो शुभा भाई, आर्ट शुभा भाई, लाइव मैच कहीं नहीं आ रहा है, लाइव हमारा चल रहा है। khelnow TV पर जाकर आप लाइव के जो सेक्शन होता है, कई सारे सेक्शन आएंगे, होम, वीडियो, फोटोज, रील, तो लाइव का सेक्शन होगा, वहां पर लाइव जाए। वहां पर India vs ईरान की ऑलरेडी स्ट्रीमिंग हो चुकी है, मैच खत्म हो चुका है, इंडियन टीम ने पांच पॉइंट से मुकाबला अपने नाम कर लिया है। तो आप जाके बैक करके मैच का एक बार फिर से लुत्फ उठा सकते हैं। हमने ऑलरेडी अपना काम कर दिया है, यहाँ पर मैच आप तक लाके आपने अपना काम कर दिया है, वन मिलियन सब्सक्राइबर्स करा के वन मिलियन।
हम्म
और यहां पर बात करेंगे
मार्वल भाई कह रहे हैं कि अभिषेक बोल रहा हूं <laughs> naveen express को क्यों नहीं लेके आए, वो पता नहीं भाई। टैक्टिकल वो होगा, टैक्टिकल की आज अर्जुन देशवाल ही खेलेंगे।
टैक्टिकल चेंजेस।
कल हांगकांग से जो सुबह मैच है साढ़े सात बजे, उसमें खिला सकते हैं कि सचिन भी खेलेंगे और pawan Sherawat खुद रेस्ट भी कर सकते हैं कि अगर सुनील आ गए होंगे तो वो कैप्टनसी कर सकते हैं या parvesh bhainswal कैप्टनसी कर सकते हैं, तो रेस्ट लेना चाहेंगे बड़े प्लेयर्स क्योंकि फाइनल उस कल ही है दो बजे तो उसके लिए बचना चाहेंगे फिट होना चाहेंगे।
आभाष भाई का ऊपर कमेंट था थैंक यू आभाष भाई हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक नीचे कमेंट आया है कि वासु भाई का कि भाई क्रिकेट छोड़ के हम सब में टाइटल लिफ्ट कर रहे हैं यार,
क्रिकेट छोड़ के स्पोर्ट्स इंडिया जीत रही।
ट्रॉफी जीत रहे
इसीलिए भाई क्रिकेट कम देखना शुरू करना पड़ेगा आपको। क्रिकेट लेकिन अगर आप क्रिकेट भी देखना चाहते हैं तो हमारा उसका भी उसका भी उसका भी चैनल है हमारे पास खेल क्रिकेट करके उस पर आयुष भाई दिन भर आते रहते हैं तो आप वहाँ भी वहाँ भी लुत्फ उठा सकते हैं।
अच्छा कब देखना पड़ेगा दिन भर।
हमारे सोशल हैंडल्स को आप फॉलो कर सकते हैं मेजर लाइव अपडेट्स के लिए फास्ट अपडेट्स के लिए। तो khelnow के मेजर सोशल हैंडल्स को आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
एक्चुअली खेल लाओ टीवी आप सभी ने इतना प्यार दिया है कि हमने ऑलमोस्ट सभी स्पोर्ट्स की यहाँ पर live watch along commentary और स्ट्रीमिंग लाइव आपके साथ जुड़ते हैं।
हम्म
जो भी मैच होता है, खासकर इंडिया का या कोई बड़ा मुकाबला होता है, हम आपके साथ जुड़ जाते हैं। इसके अलावा प्लेटफॉर्म आपको कई मिलेंगे, लेकिन khelnow TV अलग क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आपको हिंदी में commentary देखने को मिलेगी, इंग्लिश में commentary देखने को मिलेगी, तो बाइलिंगुअल है।
हम्म
आ, ऐसा नहीं है कि भेदभाव करते हैं, बाइलिंगुअल है।
बिल्कुल।
आप कहोगे कबड्डी को इंग्लिश में करो तो भी कर सकते हैं, लेकिन कबड्डी हिंदी है, देसी खेल है यार, इसको देसी रहने दो, इसमें चेंज नहीं चलेगा, वेस्टर्नाइजेशन इसमें नहीं चलना चाहिए आदि भाई।
या we can do that या हम्म।
तो एक दो लाइन ठीक है इंग्लिश में।
विपुल भाई कह रहे सर आपका फेवरेट डिफेंडर कौन सा है?
फेवरेट डिफेंडर कौन है? फेवरेट डिफेंडर की बात की जाए तो मेरे फेवरेट डिफेंडर यार मोहित चिल्लर, सुरेंद्र नाड़ा और दो है।
मोहित चिल्लर।
और मैं मैं अभी थोड़ी देर पहले बोला था सुमो, सुमो मेरे फेवरेट प्लेयर है।
बिल्कुल हमारे फेवरेट डिफेंडर मोहित चिल्लर।
लेकिन अगर मैं अपने रेडर की बात करूं, जो आपने पूछा नहीं है फिर भी मैं बता देता हूं क्योंकि नाम आ गया, विशाल भाई ने बोल दिया अजय ठाकुर। तो अजय ठाकुर मेरे फेवरेट, ऑल टाइम फेवरेट अभी तक के रेडर रहे हैं और वो रहेंगे, क्योंकि जब से pkl शुरू हुआ है तब से मैं देख रहा हूं अजय ठाकुर को। जब मैं छोटा था तब से अजय ठाकुर को मैंने फॉलो किया है और अजय ठाकुर सर, अजय ठाकुर जी मेरे फेवरेट खिलाड़ी हैं और मैं ढेर सारा प्यार अजय ठाकुर जी को देता रहूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल आ, सर नरेंद्र कंडोला कहाँ है? रणधीर भाई रणधीर भाई घर पे है भाई। आ, वो टीम स्क्वाड के साथ नहीं गए हैं। भाई नवीन बचा है अभी इसलिए छोटी teams के अगेंस्ट खिला रहे हैं। बिल्कुल भाई नवीन को बचा रहे हैं अभी कि इंजरी भी हो गया था उनको सेकंड मैच में। आ, एक बार मैं चाहूँगा कार्तिक भाई भी और पूरी टीम आ जाए एक बार।
आ जाए, आ जाए, आ जाए यार, एक मिलियन हुआ है, आ जाओ यार एक बार, आ जाओ यार, दिखा दो सभी को, आ जाए।
एक मिलियन की खुशी में पूरी टीम khelnow की एक बार आ जाए कैमरे पे आ जाए आ जाए।
एको कर रही है हमारी आवाज, एको कर रही होगी, लेकिन चाहेंगे यार एक बार आ जाओ, चेहरा तो दिखा दो।
चार हज़ार लोग
इतने सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सभी ढेर सारा प्यार हमें करते हैं, क्योंकि हम आप सभी जितने लोग बैकएंड में भी होते हैं और जितने लोग कैमरे के सामने भी आते हैं, बैकएंड वालों का चेहरा नहीं दिखता है, लेकिन ज्यादा मेहनत उनकी भी होती है। जितने टाइम हम लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे होते हैं, वहां से लेके मैच खत्म होने तक, मैच के स्टार्टिंग से बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं।
बुला ले। कार्तिक भाई बुलाएँ सबको बुलाएँ।
सबको बुलाएं, कार्तिक भाई भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप इनको भी देखते रहते हैं, क्रिकेट में भी हाथ आजमा चुके हैं और फुटबॉल में भी, तो भाई लाजवाब है। इसके अलावा आपको ढेर सारा एक्शन डब्ल्यू डब्ल्यू ई में और फुटबॉल एरिना से भी देखने को मिलेगा।
हाँ क्या दोस्तों आप डब्ल्यू डब्ल्यू भी देखते हो? अगर डब्ल्यू डब्ल्यू देखते हो तो क्या आप डब्ल्यू डब्ल्यू के वीडियोस भी देखना पसंद करोगे? या ऐसे ही watch along या फिर commentary देखना पसंद करोगे? Discussion live podcast W W के भी क्या देखना चाहोगे?
ई स्पोर्ट्स गौरव भाई कह रहे हैं love from Udaipur thank you e sports Gaurav भाई। पूनम ढिल्लो जी कह रही हैं love from Sonipur thank you so much सभी का। जितने भी भाई बंधु हमारे साथ जुड़े हैं, माताएं बहनें जुड़ी हुई हैं, जितने भी फैंस जुड़े हुए हैं हमारे साथ, सभी को थैंक यू सो मच. एक मिलियन बहुत बड़ा आंकड़ा होता है, लेकिन अब जो
W W is my favourite Randhir भाई कह रहे हैं। रणधीर भाई जल्दी बताओ, बाकी लोग भी कमेंट में सब लोग यस कह रहे यस कह रहे। बिल्कुल भाई, तो अगर आप कहो तो डब्ल्यू डब्ल्यू के भी वीडियोस आएंगे। एक बार मैं चाहूंगा सुनील भाई भी आ जाए, नहीं आएंगे आप?
सुनील भाई नहीं आना चाहते हैं
एक बार कार्तिक भाई आ जाए, ग्लैमर बढ़ाए जरा शो में,
तो नहीं, आ जाए आ जाए, ऐसा क्या शर्माने वाली क्या बात है।
शर्माए नहीं।
तो यहाँ पर कार्तिक भाई भी हमारे साथ जुड़ गए हैं
आप आपने इनको कुछ दिन के लिए khelnow TV पे देखा होगा, क्रिकेट
खेल और टीवी पर भी और क्रिकेट में तो देखते ही रहते हैं। थोड़ा सा नीचे आ जाए, मुंडी कट रही
क्रिकेट हाँ वही कह रहा हूं।
हाँ मुंडी कट रही तो बैठ जाते हैं भाई, क्या क्या दिक्कत है।
होगी <laughs> अभी आपकी। हाँ, तो यहाँ पर कार्तिक भाई भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सारे स्पोर्ट्स फॉलो करते हैं, ये तो आपने ऑलरेडी देख ही लिया है, रील देखी है, वीडियो देखी है।
कार्तिक भाई आपका फेवरेट रेडर कौन है
मेरा फेवरेट रेडर मेरा यार, मैं कबड्डी बहुत कम देखता हूँ, मेरे को पता नहीं, नॉलेज नहीं है।
फेवरेट रेडर pardeep narwal यार, ऑल टाइम फेवरेट, सबके ऑलरेडी आदि भाई वही होते हैं।
दोस्तों?
तो कार्तिक कर देंगे, चलिए एंडिंग कार्तिक कर देंगे, कल हम आपके साथ जुड़ेंगे, लेकिन एंड कार्तिक कर दीजिए अपने अंदाज में,
एंड एंड कार्तिक कर दे चैट में
अपने अंदाज में एंड कर दें, अपने अंदाज में, चलो ठीक है भाई।
अपने अंदाज में एंड कर दीजिए।
अभी, लेकिन शायद हमारी प्रोडक्शन टीम है कि नहीं है वहां पे?
और आना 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 चाहेंगे यार, और लोग भी आना चाहेंगे यार,
हाँ और लोग भी आना चाहेंगे, क्या आना चाहेंगे, नहीं आना चाहेंगे, शर्मीले हमारे टीम के मेंबर।
नहीं आना चाहेंगे। अच्छा <laughs>
टेंशन ना ले दोस्तों। कार्तिक भाई कैसे हो? विपुल भाई पूछ रहे हैं।
बहुत बहुत बढ़िया विपुल जी, बहुत बढ़िया भाई। रेसल चैटर बेस्ट है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के लिए 1.48 मिलियन। अरे सबको पीछे छोड़ देंगे, एक बार शुरू कर रहे हैं तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई, क्या दिक्कत है। बढ़िया pro kabaddi season 10 title sponsor कौन है भाई?
टाइटल स्पॉन्सर अभी हमें क्या पता भाई, वो वो
<laughs>
अभी अभी तो अभी तो शुरुआत होएगी यार, अभी तो Asian Kabaddi Championship है, एशियन गेम्स है, उसके बाद आप देखेंगे ऑक्शन और टाइटल स्पॉन्सर तो मेरे ख्याल से अनाउंस होगा तो नवंबर के स्टार्टिंग में ही अनाउंस होगा।
ढूंढेंगे।
pkl
हाँ
टेक टेक सैंडी भाई कह रहे हैं फुटबॉल Commentary, वो भी होता है भाई, वो भी होता है, उसमें गिव अवे भी है।
सीजन तो अभी काफी ज्यादा बचा हुआ है, दूर है,
सैटरडे को इंडिया लेबनान का आपको पता होगा मैच है, सेमीफाइनल मैच है सैफ championship का, उसको भी आप यहीं एंजॉय कर सकते हो। सात बजे से लाइव आएंगे, उसमें इंडियन फुटबॉल टीम की जर्सी का गिव अवे भी है। चार क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जो पहले जवाब देगा उसको मिलेगा जर्सी। तो जर्सी, चार जर्सी के गिव अवे भी हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत कुछ है यहाँ पे, बस जुड़े रहिए हमारे साथ। और क्या है, बाकी ये दोनों भाई तो आपके लिए कबड्डी लेके आते रहेंगे, मैं भी सीख लूंगा इन दोनों से, फिर मैं भी कबड्डी करने आ जाऊंगा, क्या दिक्कत है।
सीख लेंगे बिल्कुल। यहाँ पर तीसरी सीट जुड़ेगी।
और
माइलस्टोन भाई की एक बार कमेंट लें कार्तिक भाई।
हाँ यार माइलस्टोन कहाँ पे, कौन सा कमेंट माइलस्टोन वाला
मिष्टी
कल फाइनल में।
भाई?
दोई कल फाइनल है, मिष्टी दोई, मिष्टी दोई खिला रहे हैं।
हाँ कल फाइनल
तो भाई मिष्टी दोई मुझे लगता है अभी तो हमारे बुलाने से हमारे टीम के बाकी मेंबर्स नहीं आए, लेकिन मिष्टी दोई कल खाने जरूर आएंगे जब इंडिया शिकस्त देगा,
<laughs>
हाँ।
हराएगा, पटखनी देगा, मार गिराएगा ईरान को फाइनल में। आदि भाई
भाई आपके हिसाब से बेस्ट डब्ल्यू डब्ल्यू फाइटर कौन है?
अंडरटेकर भाई, अंडरटेकर मेरे ख्याल से, मतलब ये मतलब दि, दिल से, दिल से, मतलब वो मुझे लगता है सिर्फ रेसलर नहीं यार, मतलब athlete, one of the best athletes है।
देखिए कितनी जोर से चीख निकली Undertaker. He is a legend, actually actually he is a legend, legend.
हाँ एथलीट्स है वन ऑफ द बेस्ट। तो मेरे ख्याल से मॉडर्न हिस्ट्री में, मॉडर्न रेसलिंग में और स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट में वो बेस्ट है, one of the best.
Roman Reigns कह रहे हैं वहां रणधीर भाई।
रणधीर भाई रोमन रेंस कह रहे हैं मेरे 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 लिए कौन? जॉन सीना। बचपन से भाई उन्हीं को मानते आए हैं गोट।
मैं दो नाम ले सकता हूं, जॉन सीना, द रॉक, थोड़े सिमिलर लगते हैं मुझे।
और मेरे अभी के करंट तो सेथ रॉलिंस है भाई, उनसे
सेथ रॉलिंस
हाँ हाँ एग्जैक्टली।
उनके जैसा करिश्मा
हम सच, हाँ अरे हम आपके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू गेम भी लेके आएंगे, द ग्रेट खाली। चलो बहुत बढ़िया।
हमारे आशीष सर के तरफ से द ग्रेट भारत की शान।
गेम मिलेगा आपको खेलने को। एक्चुअली मेरा ना सेथ रॉलिंस का आपने नाम लिया तो इन्हीं की एक फैमिली चेन बनी थी जब सेथ रॉलिंस रोमन रेंस को देखते तो डीन एम्ब्रोस नाम के खिलाड़ी हैं, मेरे फेवरेट हुआ करते थे जब मैंने असाइलम मैच देखा था, एक असाइलम मैच देखा था।
हाँ। आप आपके जैसे हैं वो।
ये किन किन के जैसे हैं? Mitchell Santner, Dean Ambrose.
Mitchell Santner,
Kabaddi is best than other game. One word for Virat Kohli.
kabaddi तो बेस्ट है भाई, कबड्डी विराट कोहली के बारे में बोलो।
Virat Kohli is a good legend है,
Legend है सर, लेजेंड है सर, और क्या इससे ज्यादा कोई वर्ड बो, बोल नहीं सकते विराट कोहली के लिए। बाकी द शील्ड, हाँ भाई रणधीर पांडे, आप बहुत एक्साइटेड लग रहे हो रणधीर भाई, और बस मजा आएगा डब्ल्यू डब्ल्यू देख के।
बहुत एक्साइटेड है।
क्विज एरिया भाई कह रहे गोल्डबर्ग, गोल्डबर्ग भाई
महावीर भाई पूछ रहे हैं डू और डाई कब आती है? आई गेस ये कबड्डी का सवाल है, डू और डाई। महावीर भाई डू और डाई तब आती है टोटल अगर आप जब दो रेड खाली कर देते हो, जो तीसरी रेड होती है वो डू और डाई होती है। जब रेडर रेड करने आता है तो उसको पॉइंट लेना जरूरी होता है। अब वो चाहे छह या सात के डिफेंस में वो बोनस से आए या किसी को टच करके आए, तो एक पॉइंट लेना जरूरी होता है तीसरी रेड में अगर आप दो रेड पहले की खाली कर देते हो।
one more for Virat Kohli भाई, एक बोल तो दिया यार।
एक बोल दिया अभी विराट कोहली आपने नाम लिया, बहुत सारे लोग।
दोस्तों बताएं आपके लिए स्पोर्ट्स में लेजेंड कौन है? आपके लिए पूरे स्पोर्ट्स में आप किसको लेजेंड मानते हो?
काफी टफ है आदि भाई,
क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, किसमें आप लेजेंड किसको मानते हैं?
काफी टफ है, काफी टफ क्वेश्चन पूछा एक्चुअली आपने।
एक आप बताओ पहले आदि भाई।
आ, पूरे स्पोर्ट में अगर मैं किसी को लेजेंड मानता हूं, पूरे स्पोर्ट को मिला के किसको आ, किसको मान सकते हैं? मैं मैं कल ही सोचा था इस बात को।
इस बस मैं अब
मैं, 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 मैंने नाम लिया था थोड़ी देर पहले, अंडरटेकर का नाम लिया था उसका, उनका देखो असली नाम है उस बंदे का मार्क कैलोवे। तो वो मेरे लिए ज्यादा बड़ा लेजेंड इसलिए बिकॉज देखो यार आदि भाई, अ, अ, क्या नाम, अ, क्या नाम था भाई?
आयुष नाम है भाई, ये देखो नाम भूल के डेली बैठता है यार लड़का मेरे साथ क्रिकेट में डेली बैठता है।
<laughs> आयुष, आदि भाई मजाक कर रहा हूँ, अरे मजाक कर रहा हूँ, अरे नहीं नहीं यार वो बंदा मतलब नाम अंडरटेकर है, बहुत लोग कहते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू फेक है,
<laughs>
मेसी मेसी आ गया भाई।
लेकिन स्क्रिप्टेड है भाई, स्क्रिप्टेड है, फेक और स्क्रिप्टेड में फर्क होता है। लेकिन वो इंजरीज रियल होती हैं, वो बंदा टूटे नाक के साथ, टूटी हिप के साथ लगातार रेसलिंग कर रहा है, और मेरे ख्याल से
अब अब आप जो खून निकल रहा है बंदे को, खून
परवे
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
निकल रहा है उसको आप फेक थोड़ी कह सकते हो यार।
भावेश भाई कह रहे you are favourite, thank you. अरे भाई क्या बात कर दी।
अरे
<laughs>
छेत्री।
छेत्री, हम मैं नाम सुनना चाहता था, मैं सुनील छेत्री का नाम सुनना चाहता था अगर इंडियन
मैं एक्चुअली तीन कल कल ऐसे ही सवाल कुछ सोच रहा था मैं तो तीन प्लेयर्स मेरे दिमाग में आए थे M S Dhoni of course आएँगे लिए उसके बाद ऑफ़ कोर्स आएँगे लियोनेल मेसी <laughs> उसके बाद सुनील छेत्री तो मैं यही सोच रहा था।
ऑफ़ कोर्स अब मेरे तीन एक्चुअली सिमिलर है, एक नाम चेंज है अदरवाइज़ सब सेम है।
नहीं मैं लेकिन
एक कौन सा चेंज है?
है मेसी की जगह रोनाल्डो।
मैं हम भारतीय हैं तो हम जाएँगे पीछे सुनील छेत्री के।
बस रोनाल्डो। सुनील छेत्री, एम एस धोनी।
मैं रीजन सोच रहा था कल तो रीजंस में एक आया था कि सुनील छेत्री ऐसे जनरेशन में पैदा हुए हैं जो कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो और मेसी की चलती है। और ऐसे देश में पैदा हुआ है जिसमें पॉपुलेशन मतलब इतनी ज़्यादा है, सबसे वर्ल्ड की सबसे पॉपुलेशन वाली कंट्री है, उसका बोझ अकेले के कंधे पे, बंदा अड़तीस साल का है मतलब उसका इतना प्रेस करता है कि सामने वाले डिफेंडर्स पागल हो जाते हैं।
भर के भर के एग्जैक्टली
उस दिन तो पाकिस्तान के खिलाफ गोल भी मारा। तो सुनील छेत्री भाई,
<laughs> ठीक है। सुनील छेत्री।
बहुत ही बढ़िया कमेंट लोग करते हुए यहाँ पे, बस हम पढ़ नहीं सकते, नहीं तो क्या ही बात थी। <laughs>
जरा हम
तो यहाँ पर अगर मैं तीन अपने खिलाड़ियों के नाम लूँ, मैं चार एक्चुअली लेना चाहता हूँ, क्योंकि एक लेजेंड में यहाँ पर एक एरा रहा है। अगर इंडियन स्पोर्ट्स की बात करी जाए, इतने साल हो गए जब से बैरो पीरे डी क्यूबर्टी ने 1800 में ओलंपिक शुरुआत करी थी, तब से लेके।
इंडिया इंडिया के लेजेंड्स के बारे में, इंडिया के लेजेंड्स में आया है, नेगी सर ने लिखा है M S Dhoni, Kapil Dev, Sunil Chhetri, PV Sindhu, Leander Paes, Neeraj Chopra, Virat Kohli, Sachin Tendulkar.
नीरज चोपड़ा, विराट कोहली सर, उन सर ने, आशीष नेगी सर ने अश्विन को लेजेंड में
अश्व, अश्विन को भूल गए। <laughs>
एक दो और आ जाते तो मज़ा आ जाता।
ये तो टीम बन जाती, प्लेइंग इलेवन बन जाती, लेकिन खास मैं चार एक्चुअली नाम लेना चाहूँगा, एक नाम और ऐड करना चाहूँगा। जब बात कबड्डी की आती है, हमने मिस कर दिया, अपना खेल है और अजय ठाकुर मेरे फेवरेट हैं, ऑल टाइम फेवरेट रहेंगे, चाहे कोई भी आए कोई भी जाए, क्योंकि मैंने अजय ठाकुर को देख के कबड्डी देखना शुरू किया। तो Ajay Thakur will be one of my all time favourite और टॉप चार में मैं इनको काउंट करूंगा।
We want India in Olympics बहुत जल्दी होगा भाई, कबड्डी बहुत जल्दी आएगी, कबड्डी ही देखना चाहेंगे भाई।
इंडिया इन ओलंपिक्स की कबड्डी इन ओलंपिक्स, हाँ ये भी ठीक है। नहीं थल
कबड्डी, हैंडबॉल, बहुत कुछ आएगा यार।
और वो या फिर कह रहे हैं कि और मेडल्स लेके आए, वो उसकी भी बात कर रहे होंगे।
बहुत कुछ आने वाला है यार।
एक बार वासु मेहता का कमेंट पढ़ दीजिए।
विपुल विपुल भाई नहीं, विपुल भाई का पहले पढ़ता हूँ। ग्रीन कार्ड मिला उसके बारे में देखिए कमेंट विपुल भाई कुछ नहीं करना है, क्योंकि ग्रीन कार्ड वहां पर बहस हुई थी, यहाँ पर कैमरा एंगल्स का इतना यूज नहीं हो रहा है क्योंकि इतना टेक्निकल इनहांस नहीं किया गया Asian Kabaddi Championship को।
आप पढ़ देना भाई।
करना चाहिए दादी भाई, कार्तिक भाई यार, किसी भी स्पोर्ट्स में जब आप इंटरनेशनल लेवल पे ले जा रहे हो तो सारी तकनीकी कमी कभी नहीं होनी चाहिए कि आप तकनीक की वजह से आपको पॉइंट दिया जा रहा है, गिफ्ट किया जा रहा है, क्योंकि आप वहां पर रेफरीज जो थे वो थोड़ा कंफ्यूज थे और वहां पर आपको पॉइंट गिफ्ट कर दिया गया क्योंकि आप कैमरा एंगल है ही नहीं आपके पास। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि Asian Kabaddi Championship के अलावा जितनी भी चैंपियनशिप होने वाली है, खासकर फुटबॉल में, खासकर कबड्डी में, क्रिकेट को छोड़कर जितने भी स्पोर्ट्स में, क्योंकि क्रिकेट में ऑलरेडी इतनी कवरेज मिलती है हमें, बाकी सारे स्पोर्ट्स को एनहांस करने की जरूरत है, आगे लाने की जरूरत है, तो बाकी सारे स्पोर्ट्स में पूरे हंड्रेड परसेंट दे।
हम्म। अथ अथ
सबसे बड़ी बात लेकिन फिर भी ये आदि भाई क्रिकेट को ही पुश करने के सबसे ज्यादा चल रहे हैं अभी
हम्म वही वही।
बिल्कुल
ओलंपिक्स में। अभी इतना कुछ होने के बावजूद भी इतनी कवरेज है, इतना पैसा सब कुछ है, लेकिन फिर भी क्रिकेट को पुश करने के चल रहे हैं ओलंपिक्स में।
और क्रिकेट तो इस बार से एशियन गेम्स में भी देखने को मिलेगा।
बिल्कुल।
हम होप कर रहे हैं कि कॉम, मतलब कॉमनवेल्थ गेम्स में भी कबड्डी होता है, लेकिन इस बार बर्मिंघम में नहीं खेला गया था कबड्डी।
हाँ
उसमें कॉमनवेल्थ गेम्स में अगले बार भी आए, ओलंपिक्स में भी इंक्लूड किया जाए जल्दी से कबड्डी को, तो ज्यादा मेडल्स आएंगे इंडिया के लिए, क्योंकि कबड्डी में तो एक मेडल पक्का ही हो जाएगा, गोल्ड मेडल ही मान लो आप।
और रणधीर भाई का एक कमेंट आदि भाई आपके लिए पढ़ दीजिए जरा।
सर गाना सुना दीजिए।
चलिए
गाना ती, तीनों में से सबसे अच्छा गाना इनको आता है, इन ये एक्सपर्ट है, ये एक्सपर्ट या
ये आता है इनको, बहुत अच्छा गाते हैं ये, डेली सुनते रहते हैं पंजाबी गाने, khelnow ऑफिस में भी। <laughs> तो कार्तिक भाई क्या सुना सकते हैं?
सुना है कार्तिक भाई, पार्टी कौन से होटल में आज, जहां आप स्पॉन्सर कर दो भाई।
चलो फिर मिलते हैं।
Thank you so much for having us.
Thank you so much for having us. मिलेंगे। ब्रॉक लेसनर बाप है, हीरो सुमित एफएफ बोल रहे हैं। यार देख रहे हो मैं फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा है डब्ल्यूडब्ल्यूई की।
डब्ल्यू डब्ल्यू
Actually है, एक्चुअली है,
मैं बोल रहा था money in the bank watch along कर लें।
आप, आप आओगे सुबह?
कर सकते हैं। आप बताओ, सुबह साढ़े चार बजे
नहीं नहीं
नहीं,
आप लोग सभी लोग जुड़ जाइए कि कार्तिक भाई आपको यहीं मिलेंगे।
देखिए ये इमोशन में मैं बह गया। नहीं सुबह साढ़े चार नहीं आएंगे भाई। <laughs> लेकिन आ भी सकते हैं, कुछ पता नहीं, बता देंगे भाई।
आ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हार्दिक को बुलाने के लिए कह रहे हैं। हार्दिक भाई अगर आप बाहर हैं तो जल्दी से अंदर आ जाए।
हार्दिक भाई अगर आए हैं तो आ जाएं, आज मैंने ऑफिस में तो नहीं दिखा। हार्दिक भाई को भी एक बार बुला लो यार, कबड्डी है और उनसे भी सुनना चाहें कि यार कबड्डी में जो हम देखना चाहते हैं, फुटबॉल में हम देखेंगे हार्दिक भाई को तो चाहेंगे।
ये देखिए क्या पहन के आए हैं।
और हार्दिक भाई यहाँ पर टी की जर्सी पहन के आए, बायर्न म्यूनिख को सपोर्ट कर रहे हैं।
आए आए, आपको ढूंढा जा रहा है।
एक बार सामने आ जाएं और यहाँ पर थोड़ी सी जगह बनाएंगे भाई के लिए भी, तो बिल्कुल यहाँ
भाई बार्सिलोना फैंस के लिए।
नीचे जो
ये बादशाह <laughs> बिल्कुल अभी मेरे को थोड़ी देर बाद समझ में आया, लेकिन बायर्न म्यूनिख की जर्सी में हार्दिक भाई आपको मिल गए हैं यहाँ पर।
भाई पांचवें तो सितारा है बार्सिलोना को एट टू <laughs> याद होगा अच्छे से।
<laughs>
दर्द हो रहा है दोस्तों।
क्या हुआ?
दर्द हो रहा है, बहुत ज्यादा दर्द हो गई आपको <laughs> जब आपने इतनी बढ़िया साइनिंग करी है। कोई बात नहीं, उसके बारे में हम सैटरडे को जरूर बात करेंगे जब आपके साथ आशीष सर, आशीष नेगी आप सभी के चाहिए थे, और आज, आज हार्दिक भाई आप सभी के चाहिए थे India versus Lebanon match. Hardik भाई गिव अवे करने वाले हो आप भी, एक बार बता ही दो।
एक बार मैं प्रीत की बात ले लूं, कह रहे हैं thank you for supporting all the sports, thank
आप लोग बताइए, मैं आता हूँ बात करने।
चलिए,
you for supporting all the sport. Preet भाई कह रहे हैं, प्रीत भाई थैंक यू भाई, uh, ऐसे ही आप सपोर्ट हमें करते रहो तो बिल्कुल हम आपके साथ जुड़े ऐसे ही रहेंगे। और टेक्निकल, टेक्निकल डिफिकल्टी आने वाली है कुछ, अच्छा नहीं आने वाली है।
अच्छा विपुल बोल रहे हैं सर आप चाह रहा हूं ऐसे ही हंसते रहो हमेशा के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
अरे थैंक यू सो मच विपुल भाई।
हार्दिक ने बोला था वन मिलियन पे डांस करेगा, बात
वो तो
डांस
भाई।
गोल गोल पे भी डांस करता है, वन मिलियन पे भी डांस करता है, जीतने पे भी डांस करता है।
हाँ हाँ
नहीं यार, यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज जब जब मिले ना डांस करने की, छोड़नी नहीं चाहिए। हमारे साथ मुरली सर जुड़े हैं, वो भी डांस करके दिखाएंगे आपको। <laughs> शानदार डांस आपको देखने को मिलेगा। और एक उंगली देखने को मिली है कि एक उंगली जरूर दिखा रहे हैं यहाँ पर कि एक बार डांस करने का मौका मिलना चाहिए। थम्स अप वन मिलियन के लिए थम्स अप बोल रहे हैं हमारे सबके चहीते मुरली भाई और pardeep narwal.
अजय अजय ठाकुर कब खेलेंगे भाई? सवाल के जवाब दे भाई।
अजय ठाकुर कब खेलेंगे? तो विशाल भाई अजय ठाकुर ने ऑलरेडी रिटायरमेंट ले लिया। हमने उनको ऑलरेडी इंडियन टीम की इतनी सर्विसेज इतने देख लिया है, लीड कराया उन्होंने कबड्डी को लीड कराया। ये क्या आ गया यहाँ पर, लीड कराया यहाँ पर।
मैं ही हूँ भाई, क्या क्या आ गया?
अच्छा ये कौन आ गया?
ए, एलियन थोड़ी है भाई।
हम दोनों गायब हो गए।
हम दोनों गायब हो गए यहाँ पर, तो
जैसा कि हमने बोला था टेक्निकल डिफिकल्टी
और
आने वाली
आने वाली है।
वापस आ गए, वापस आ गए हैं।
है।
और आशीष नेगी के समर्थक बोल रहे हैं नेगी सर को बुलाओ, तो नेगी सर को बुलाओ।
आए आए आपके लिए कमेंट आ रहा है। आज हार्दिक भाई एक मिलियन पे डांस करने वाले थे।
हाँ, एक मिलियन पे डांस करने वाले थे।
देखें आप ही के चर्चे चल रहे हैं। हार्दिक सर आप बहुत हैप्पी लगते हैं।
हाँ हैप्पी है ही, वो स्माइल ही करते रहते हैं। तो यहाँ पर ब्रॉक लेसनर हैप्पी लगते हैं बिल्कुल।
ऊसोस जी ऊसोस जीतेंगे या ब्लड लाइन कौन जीतेगा आदि भाई?
भाई अगर अगर आपको वीडियो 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 चाहिए तो बताओ एक बार कमेंट में चार लोग यस लिख दोगे कल वीडियो
उसो हरा दिया तो मैं नहीं देखूँगा।
हाँ, डब्ल्यू डब्ल्यू ई की वीडियोस देखनी है तो यहाँ पर एक शाउट आउट आप लोग यस लिख के बता दो फटाफट कि हम दे रहे हैं फटाफट।
आएगी। कल वीडियो आएगी मैं स्टोरी लाइन एक्सप्लेन कर दूँगा कब जाएगा कैसे होगा कौन जीतेगा अगले रेसलमेनिया तक बता दूँगा।
नो।
नो <laughs> ये घर, घर के भेदी हैं, ये चाहते ही नहीं।
ये ये हार्दिक भाई खुद ही कमेंट कर रहे हैं, काम इनका बढ़ जाएगा ना।
<laughs> ये हार्दिक मल्होत्रा यहाँ पर हार्दिक भाई
दो यस तो आ गए भाई, सिड जैन यस,
रणधीर रणधीर भाई कह रहे सर एम आई टीवी का watch along भाई सुबह साढ़े चार बजे कहाँ से उठ के आएँगे हम?
नहीं हो पाएगा। रणधीर भाई रात को साढ़े बारह बजे या सुबह साढ़े, मतलब ये और टाइमिंग्स होती है यार, इंडियन टाइमिंग्स इससे बिल्कुल मैच नहीं करती।
साढ़े बारह बजे? अच्छा इंग्लैंड में है।
आप लोग को जगना पड़ेगा, नहीं जग तो जाओगे आप, लेकिन हम watch along कर पाएंगे या नहीं ये काफी।
आ, आप लोग हार्दिक भाई को बोलो मेरा डीएम देखे इग्नोर कर रहा है मुझे।
<laughs>
आशीष नेगी का समर्थक भाई को क्यों इग्नोर कर रहे हो भाई? आप क्या समर्थन को सपोर्ट नहीं करते?
हाँ, हाँ, आगे लिखा हुआ हार्दिक, आशीष सर बोल रहे हैं, आशीष नेगी के समर्थक बोल रहे हैं कि हार्दिक कामचोर है। <laughs> हार्दिक काम
एक तो रिप्लाई नहीं करता भाई आपके कमेंट का देख लो।
कैमरा बंद कर दूंगा भाई, बस करो।
सर रात में रणधीर भाई कह रहे हैं रात में। अब दिक्कत रणधीर भाई वही है कि रात के मैचेस है, या तो साढ़े बारह शुरू होंगे या साढ़े चार शुरू होंगे, और दोनों ही और टाइमिंग है इंडियन टीम के अकॉर्डिंग।
यस यस बहुत सारी यस आ गए भाई।
बहुत सारे यस आ गए भाई।
चार की मैंने डिमांड की थी कोई नहीं अब तो
डब्ल्यू डब्ल्यू बच्चे देखते हैं और फुटबॉल, और हम फुटबॉल देखते हैं।
हार्दिक सर को नीचे क्यों बैठाए थे विपुल भाई? हार्दिक सर को नीचे एक्चुअली इसलिए बैठाना पड़ा क्योंकि यहाँ पर जगह थोड़ी कम थी, नहीं तो हम उनको सिर आंखों पर बैठा के रखते।
फुटबॉल की भी लाइव स्ट्रीम होती है भाई।
विपुल भाई, हार्दिक भाई, हाँ, कबड्डी, हाँ अभी कबड्डी का चल रहा था, जब फुटबॉल में आएंगे तो वो ऊपर बैठे होंगे।
नहीं जी जो कबड्डी नहीं देखते वो नीचे बैठेंगे। क्रिकेट में क्रिकेट क्रिकेट में माफ़ करें।
क्रिकेट में, क्रिकेट में नहीं, अभी क्रिकेट की कोई बात नहीं करेंगे।
हाँ क्रिकेट में आएँगे।
नहीं नहीं, हार्दिक भाई कार्तिक भाई दोनों को नीचे क्यों बैठाया गया भाई?
अच्छा।
भाई भाई
नीचे इसीलिए बैठाया गया क्योंकि अभी कबड्डी चल रही थी, ये लोग ना धोखेबाज हैं, ये फुटबॉल देखते हैं, ये क्रिकेट देखते हैं, तो कबड्डी देखेंगे तो कबड्डी में इनको ऊपर बैठाया जाएगा।
भाई साढ़े चार बजे आपके साथ योगा करेंगे। <laughs> भाई क्या
योगा करेंगे साथ में।
योगा आदि भाई करेंगे बहुत ज़्यादा स्ट्रेचिंग अभी करके दिखाओ थोड़ा करो।
स्ट्रेचिंग करना।
अरे कमेंट ले इवोज भाई का आपके लिए कुछ कहा है उन्होंने?
आ, मेरे लिए कहाँ है कहाँ है?
कहाँ है?
कहाँ?
सर आपको बेरोजगार कह रहे हो।
बेरोजगार है? <laughs> ठीक है यार, कोई बात नहीं, मतलब बेरोजगारी है, अब क्या कर सकते।
सर सेमीफाइनल कब है? सेमीफाइनल नहीं है भाई, सीधे फाइनल है। कल दोपहर दो बजे से फाइनल खेला जाएगा इंडिया वर्सेज ईरान, क्योंकि आज जापान अपना मैच हार गई है।
मैच हार गई है, किसके खिलाफ था? चाइनीज ताइपे के खिलाफ था, मैच हार चुकी है और क्लोज एनकाउंटर था।
चाइनीज़ ताइपे के।
आदि भाई मैं एक्चुअली मैच देख रहा था, दिमाग से निकल गया ये बताना।
हम्म।
क्लोज एनकाउंटर था, लास्ट जो रेड थी वहां पर दो पॉइंट चाहिए थे टीम को और वहां पर दो पॉइंट गिफ्ट कर दिए जापान ने।
तो ये कब से आप क्यों नहीं बोल रहे थे जब बात हो रही थी तो?
ये अरे मैं भाई लोगों के साथ इतना इन्वॉल्व हो गया था कि ये बोलना ही भूल गया कि जापान हार चुका है, तो ईरान इज द टीम जो कि सेकेंड टीम बन गई है फाइनल में पहुंचने वाली। इंडिया वर्सेस ईरान का कल फाइनल मुकाबला देखने को मिलेगा। ईरान एक बार फिर से इंडियन टीम के सामने होने वाली है, चेयर करेंगे साथ में।
मैं अच्छा फुटबॉल पूछ रहे थे, फुटबॉल सैटरडे को है सेमीफाइनल भाई।
यार मतलब वही तो है,
सात बजे से watch along होगा, आप आ जाएं, जुड़ जाए सात बजे से, आ, उसके बाद एंजॉय करना आप। डब्ल्यू डब्ल्यू क्यों देखते, सब स्क्रिप्टेड होता है, फाइट भी फेक।
एंजॉय करेंगे।
भाई वही बात है, आप मूवीज देखते, मूवीज भी स्क्रिप्टेड होती है, फेक नहीं होता कुछ।
हाँ।
मार तो पड़ ही रही है इंसान को, इंजरी तो हो ही रही है,
फेक नहीं होता है,
डेथ हुई है यार रिंग में लोग मर लोग मरे हैं रिंग
स्क्रिप्टेड होती है।
लोग मरे हैं और इनफैक्ट खून निकलता है वो रियल है यार, तो बिल्कुल
में जो खून निकलता है वो असली निकलता है। इंजरीज होती हैं वो असली होती हैं करियर खत्म होते हैं वो असली खत्म होते हैं करियर। तो स्क्रिप्टेड बोल लो ठीक है फेक बोलना बहुत गलत है यार।
क्रिकेट सिर्फ सात आठ कंट्रीज खेलता है और उनमें से भी क्रिकेट प्रायोरिटी स्पोर्ट्स नहीं है। वैसे क्रिकेटर्स को <clears throat> कोई जा, जा
कोई नहीं जानता वैसा जब पब्लिक में वो जाते हैं। अब प्री, प्रीत जी मतलब मैं जिस समझ गया कि जब फॉरेन कंट्रीज में आ, कोई इंडियन क्रिकेटर जा, जाता है तो उसको इतनी तवज्जो नहीं दी जाती है मेजर क्रिकेटिंग नेशंस को छोड़कर। अगर मान लीजिए एक दो खिलाड़ी, नाम नहीं लूंगा एक्चुअली, तो नाम लूंगा तो बात बिगड़ जाएगी। तो कुछ खिलाड़ी अगर इंडियन टीम के जा रहे हैं, मान लीजिए ऑस्ट्रिया जा रहे हैं या ऐसे किसी यूरोपियन कंट्री जा रहे हैं, तो वहां पर मुश्किल से बहुत कम ही लोग होंगे जो फॉलो करें वहां पर, यार ये खिलाड़ी आया है इंडिया से आ रहे हैं।
आप उन्मुक्त चंद का नाम लेना चाह रहे हैं क्या?
सर आप तीनों सील्ड जैसे हो, आप तीनों सील्ड जैसे हो।
हाँ, नहीं नहीं उन्मुक्शन तो thank you so much, shield जैसे हैं डीन एम्ब्रोस।
डीन एम्ब्रोज मान लिया खुद को, मैं सेथ रॉलिंस।
सरा
मैं मैं चाहता हूं यार डीन एम्ब्रोस इतने शानदार खिलाड़ी रहे,
आ, कर लो ना भाई फिर लो कर लो कर लो।
हाँ लो, हो गया दोस्तों, हो गया यहीं पे।
इधर इधर इधर।
ज्यादा दूर चला गया।
Guys please tell us where can we watch match live. कौन सा फुटबॉल या फिर कबड्डी? कबड्डी की बात कर रहे हो तो आप स्ट्रीम रिवाइंड कर सकते हो, पीछे हुआ है पूरा स्ट्रीम हुआ है भाई।
हाँ मतलब इतने सारे
कल भी हम स्ट्रीम करेंगे, दो बजे से मैच है, इंडिया का फाइनल मैच है, वो स्ट्रीम होगी। डेढ़ बजे हम लाइव आ जाएंगे फाइनल के लिए, तो आप उसके लिए भी जुड़ सकते हो आप हमारे साथ।
ब्रेन भाई भाई पूछ रहे हैं के के हुड्डा को, कृष्ण कुमार हुड्डा को दबंग दिल्ली की कैप्टेंसी से क्यों हटाया गया?
कोचिंग से भाई
को, को, सॉरी कोचिंग से क्यों हटाया गया? तो कोचिंग से इसीलिए हटाया गया है क्योंकि उनका टेन्योर खत्म हो चुका था अब और एक नए कोच की जरूरत थी, फ्रेश कोच की जरूरत थी।
फ्रेश फ्रेश स्टार्ट, क्योंकि पिछले सीजन देखा हमने छह मैच क्या दमदार खेले, छह के छह मैच जीते थे, उसके बाद फॉर्म डिप हो गई, पूरी टीम कॉम्बिनेशन ही नहीं बैठा पाए दीप क्या कृष्ण कुमार हुडा साहब।
कृष्ण कुमार हुड्डा।
और कोचिंग कोच उन्होंने क्या आके बोला था कि मुझे नहीं पता कि क्या गड़बड़ हो रही है टीम के साथ। तो ये थोड़ा सा वो हाँ कोच हो।
हाँ, तो ये थोड़ा सा संशय में आ जाता है कि आप कोच हो और आपको खुद ही नहीं पता है कि टीम में क्या चल रहा है। तो यहाँ पर एक दिक्कत परेशानी हुई थी, लेकिन एक नए यंग कोच की जरूरत थी, एक ऐसे कोच की जरूरत थी जो टीम को साथ लेके चल सके और अपने साथ एक तालमेल बिठा सके।
हम्म।
और कोच के रूप में आपको कौन दिखेगा? दिखेंगे आपको भारतीय टीम के पूर्व कप्तान अजय ठाकुर, असिस्टेंट कोच। आदि भाई, मेन कोच कौन है दबंग दिल्ली का?
मेन कोच बन के आए हैं एक सेकंड मैं नाम भूल गया बता रहा हूँ।
नाम भूल गए, लेकिन असिस्टेंट कोच की भूमिका में आपको अजय ठाकुर, इंडियन टीम के पूर्व खिलाड़ी और जो एक मोटिवेशन लेकर आते हैं, मारवी रामवीर सिंह कोकर मेन कोच की भूमिका में दिखेंगे।
रामवीर सिंह कोक्कर याद आया। हम्म।
असिस्टेंट कोचिंग अजय ठाकुर के हाथ में दी गई है। तो एक सॉलिड लाइनअप के साथ यहां पर दबंग दिल्ली उतरेगा। ऑक्शन में कौन-कौन से खिलाड़ी होने वाले हैं, किस-किस खिलाड़ियों पर बेट करेगी दबंग दिल्ली और इसके अलावा बाकी सारी pkl की टीम हम आपको बताते रहेंगे। अ, अभी के लिए आई गेस आज के लिए खत्म करना चाहिए, खत्म करते हैं।
खत्म करते हैं आज के लिए।
आज कल मिलेंगे अब आपसे।
और दोस्तों एक बार फाइनल सारा कुछ आपको बता दूं, आज इंडिया का मैच था ईरान से, 33 का स्कोर इंडिया ने हासिल किया, 28 पॉइंट ईरान ने लिए, बहुत ही कांटे की टक्कर थी। कल फाइनल भी इन दोनों के बीच ही देखने को मिलेगा, दो बजे डेढ़ बजे हम लाइव आ जाएंगे, आपके साथ जुड़ जाएंगे। 16 पॉइंट आज के मैच में लिया कप्तान pawan Sherawat ने, कप्तान चला सीना तान, ऐसे ही नहीं मैं कल से कह रहा था, उन्होंने दिखाया वो परफॉर्मेंस। असलम इनामदार 6 पॉइंट लिए, नितेश ने अच्छा टैकल किया, वो सुपर टैकल आखिरी मोमेंट पे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट सिर्फ 2 पॉइंट लिया मैच में अर्जुन देशवाल ने, लेकिन वो 2 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो ये था आज के पूरे मैच का समरी। इस चैनल को आपने बहुत प्यार दिया, 1 मिलियन सब्सक्राइबर आज हमारे कंप्लीट हुए। दोस्तों ऐसे ही प्यार कंटिन्यू रखें, इस चैनल पे आपको बाकी स्पोर्ट्स के भी सारे खबर मिलेंगे, बाकी स्पोर्ट्स के से भी आप जुड़ सकते हैं। Sports news, daily sports news आता है सुबह सुबह, डेली स्पोर्ट्स न्यूज दो भाई हैं हमारे, वो दोनों अ, बनाते हैं। तो आपको स्पोर्ट्स की दुनिया की बाकी खबरों के लिए भी आप कहाँ जाएं, सिर्फ khelnow TV पे आए। और इंडियन फुटबॉल कहाँ एंजॉय करें, khelnow TV पे आए। कबड्डी कहाँ एंजॉय करें, khelnow TV पे आए। खबर कबड्डी के एपिसोड सेवन कल आ सकता है, जिसमें आपको pkl से जुड़े हुए सारे अपडेट्स मिलेंगे। भाई
नहीं नहीं <laughs> नहीं, बिल्कुल नहीं।
आ, सर आपने
बहुत सारे लोग एक्चुअली ये पूछ रहे हैं
बहुत ही शानदार चौक स्लैम देने की डिमांड है लेकिन दी नहीं जाएगी।
डब्ल्यू डब्ल्यू जल्द शुरू होगा।
आदित्य भाई एक प्रश्न है आपके ऊपर, पूछिए भाई, बिल्कुल पूछिए।
अरे वो ये पूछ रहे हैं कि जहां जहां वो आते हैं। आदित्य भाई एक प्रश्न आपके लिए है, ऊपर ऊपर है, ऊपर क्या प्रश्न है?
ये काफी ज्यादा ऊपर जाना पड़ेगा यार आदि भाई।
देख ले, हिंदी में दिख जाएगा आपको शायद, या
अच्छा
अजय ठाकुर बोल रहे जहां जहां मोहित रहते हैं वहां वहां अजय ठाकुर रहते हैं।
फिर एक बार वापस से पूछ ले। बिल्कुल भाई।
नहीं नहीं, विशाल की जगह अंकुश को टीम में जगह देनी चाहिए थी। आदित्य भाई बताओ भाई।
विशाल के जगह अंकुश को अब मिलनी चाहिए थी।
अंकुश को टीम में, अंकुश राठी।
मैं फुल सपोर्ट भाई आपके इसको। मैं चाह रहा था नरेंद्र कंडोला और अंकुश दोनों टीम में हो, क्योंकि अभी दोनों ने जूनियर वर्ल्ड kabaddi Championship जीत के आए हैं। उस टीम के कैप्टन भी अंकुश थे और वो जीत के आए हैं, उसके बाद टीम में नहीं लिया गया।
हम्म अंकुश राठी।
मेरे लिए तो कंप्लीटली सरप्राइजिंग था। एक्सपीरियंस के तरफ गए, वो अलग बात हो सकती है।
एक एक यहाँ पर ब्रेन बाइट्स का आ रहा है, क्या ऋषभ पंत ओडीआई वर्ल्ड कप तक ठीक हो जाएंगे? तो ओडीआई वर्ल्ड कप तक बिल्कुल ऋषभ पंत ठीक नहीं हो पाएंगे।
अरे भाई हो हो सकता है, हो सकता हो सकता है,
ओडीआई वर्ल्ड कप तक यार, वर्ल्ड कप टीम के हिसाब से वो बोल रहे हैं यार।
नहीं हो सकते, नहीं हो सकते।
देखो पॉसिबल नहीं एक्चुअली यार कार्तिक, पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि एक लाइफ थ्रेटनिंग एक्सीडेंट था।
हो सकता है। एक बार आप रणधीर जी का कमेंट पढ़ दीजिए लास्ट में।
रणधीर जी कहाँ हैं? रणधीर जी अ, बहुत मजा आ गया। डब्ल्यू डब्ल्यू ई तो आपको जरूर देखने को मिलेगा।
मजा आ गया, मजा आ गया इनको रणधीर जी का कमेंट पढ़ के।
डब्ल्यू डब्ल्यू ई डब्ल्यू डब्ल्यू ई जरूर आपको देखने को मिलेगा और यहां पर स्ट्रीमिंग करेंगे आपके सामने लाइव कार्तिक भाई, तो <laughs> जो भी आपकी डिमांड है सब कार्तिक भाई पूरी करेंगे।
अच्छा विशाल भाई आप हो, हाँ, मैं अभी पहचाना, अभी देखा मैंने आपको। विशाल भाई हैं, ये हमारे टीम में भी काम करते थे।
अरे वाह, तो थैंक यू सो मच विशाल भाई हमारे साथ जुड़ने के लिए। आदित्य राज भाई ने विशाल uh, अच्छा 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 अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया।
पढ़ लिया, वही पढ़ा है, वही पढ़ा है। सचिन तंवर को क्यों नहीं खिलाया अर्जुन देशवाल की जगह? भाई वही तो बात है कि अर्जुन देशवाल को कर देना चाहिए था सब्स्टिट्यूट, लेकिन जो होता है अच्छे के लिए होता है। आखिरी में दो पॉइंट लाके उन्होंने ही जीत दिलाया।
हम्म
और हम आपको मिलते हैं,
<laughs> वासु भाई पूछ रहे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई की फुल फॉर्म पता है?
बताएं, बताएं।
वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट।
सिंपल यार,
बहुत तेज है, इनको मिलेगा एक जर्सी गिव में।
इन्हीं की बता रहे
इनको पह, पहला मिल गया, पहली पहला यहाँ पर विनर मिल गया है गिव अवे का। <laughs> इन्होंने एक प्रश्न का उत्तर दे दिया लेकिन नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं, आज हाँ ये भी बता दे, आज जितने इंडियन फुटबॉल समर्थक लोग हैं, जिन जितने भी इंडियन फुटबॉल लाइव आज होगा, ट्रांसफर पे बात होगी छह बजे से। Indian football, inside Indian football का एक और एपिसोड आने वाला है।
हम्म थर्सडे है आज
Indian inside Indian football is back. क्या हम बंद करने के उस पे हैं, कर सकते हैं अभी?
जी जी जी।
है कोई?
पोजीशन पे। तो भाई लास्ट मोमेंट यही है कि कल एक बार फिर से आपके साथ जुड़ जाएंगे लाइव इंडिया वर्सेस ईरान के मुकाबले में दो बजे के आसपास।
दो बजे,
अभी भी टाइमिंग्स टेंटेटिव है, फिक्स टाइमिंग नहीं है, आपको अपडेट कर देंगे।
दो बजे,
दो बजे है तो आदि भाई ने जोर से चिल्ला के कह दिया दो बजे है, तो दो बजे इंडिया वर्सेस ईरान के मैच में मिल जाएंगे, हम आपको मिल जाएंगे डेढ़ बजे।
डेढ़ बजे आ जाएंगे हम।
लेकिन उससे पहले आपको लाइक शेयर फॉलो सब्सक्राइब, जो अभी आपने इतना सारा प्यार दिया है आपको और बरसाना है, क्योंकि अब टारगेट दो मिलियन का है और आप सभी के प्यार से होगा। आज शाम को आशीष सर आपको मिलेंगे, आशीष नेगी आप सभी के प्रिय आपको शाम को मिलेंगे इनसाइड इंडियन फुटबॉल में, और ढेर सारी बात क्रिकेट पर नहीं होगी, फुटबॉल पर होगी। <laughs>
तब तक के लिए आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भेज दे चैनल, कहें कि तीन नल्ले बेरोजगार बैठते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूले। देखते रहिए khelnow TV। हम आपको मिलते हैं कल डेढ़ बजे।